hello दोस्तों, स्वागत है आपका आपके एक जो एक यूट्यूब चैनल EXAM91 पे। देखिए, हम लोगों ने जो है अभी एक सीरीज स्टार्ट की हुई है जिसको 1000 क्वेश्चंस जो हैं कंप्यूटर के वो हम लोग कवर कर रहे हैं। और देखिए, उसका जो पहला पार्ट है वो चैनल पे आ चुका है, तो जिन्होंने अभी तक उसको नहीं देखा है वो लोग जाके उसको देखिए। और देखिए उसमें क्या है, उसमें कुछ थोड़े से क्वेश्चंस इजी हैं। क्यों? क्योंकि देखिए क्या है ना कि स्टार्टिंग के हंड्रेड क्वेश्चंस हैं। अगर आप उसमें भी सोच रहे हैं कि आपको बहुत हार्ड क्वेश्चन देखने को मिल जाएं, तो अगर बहुत हार्ड पहले ही लेके आ जाएंगे तो आप लोग ही नहीं देखेंगे, क्योंकि आप लोग तो उसमें जब लगेगा कि हमें तो कुछ आता ही नहीं तो आप लोग ही नहीं देखेंगे। जब इतने ईजी क्वेश्चन डाले हैं तब तो आप लोग देख नहीं रहे हो। हम्म। और रही बात उसमें कुछ और भी चीज़ें, तो अगर आपसे हम कुछ पूछते हैं तो आप लोग उसका कमेंट में जवाब नहीं देते हो। चलिए वो तो खैर एक बात आप लोगों की हो गई, कोई बात नहीं, उसको तो खैर इग्नोर कीजिए। लेकिन जैसे अगर मान लीजिए हम लोग क्वेश्चन डाल रहे हैं तो आप लोगों की जिम्मेदारी ये है कि आपको जो भी क्वेश्चंस मिल रहे हैं वो लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपके लिए कोई ऐसा नहीं है कि आपको जो है कुछ नहीं देखे जाएंगे, ये आपको बहुत कुछ देखे जाएंगे। जब आपका टाइम आएगा तब आपको बिल्कुल एग्जैक्टली पता चलेगा कि हाँ ये तो सच्ची में हमारे से रिलेटेड ही क्वेश्चंस थे। ठीक है, तो इसको बिल्कुल भी इग्नोर मत कीजिए और जो भी क्वेश्चंस आपको मिलना है वो लीजिए, क्योंकि देखिए इसमें क्या है, स्टार्टिंग में आपको थोड़े से ईजी, फिर मॉडरेट, फिर थोड़े से हार्ड लेवल पे पहुंचेंगे। और क्योंकि जो हमारा जो लेवल है वो ट्रिपल सी का ही तो लेवल है, इससे ज़्यादा तो कुछ लेवल है नहीं, तो इसलिए क्वेश्चन का लेवल भी तो उसी लेवल का रहेगा। इतना ज़्यादा हाई तो हम लोग वो लेवल तक का तो ले नहीं जा सकते कि आप कहें कि नहीं सर ये तो बहुत ईजी करा रहे हो। तो देखिए ऐसा नहीं है कि मुझे ये चीज़ कही नहीं लोगों ने, कई लोग ये कह चुके हैं कि सर आप बहुत ईजी करा रहे हो, पर भाई एक बार आप लोग भी जाके जो इसका सिलेबस है, ट्रिपल सी का सिलेबस है कि क्या होता है, कैसा क्या है उसमें, एक बार आप लोग भी चेक कीजिए जाके, आपको भी पता चल जाएगा कि जो ट्रिपल सी का सिलेबस है वो इतना हार्ड नहीं होता है जो आपको बहुत ज़्यादा हार्ड करा दिया जाए। आप खुद बताइए, अगर मैं हद से ज़्यादा हार्ड करा दूंगा तो क्या आपको उसमें फ़ायदा मिलेगा? नहीं मिलेगा ना। चलिए हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, माइक्रोफोन क्या है? ठीक, माइक्रोफोन क्या है? ये एक तरीके की इनपुट डिवाइस है। देखिए माइक्रोफोन क्या हो जाएगा, माइक्रोफोन हमारी इनपुट डिवाइस हो जाएगी। चलिए आगे देखते हैं। फिर देखिए, फिर है बार कोडिंग का उदाहरण है। बार कोडिंग किस तरीके का उदाहरण? देखिए बार कोडिंग कैसे होती है, आपने देखा होगा ऐसे ऐसे करके लाइनिंग बनी होती है ना, उनके एक नीचे नंबर ऐसे ऐसे करके लिखे होते हैं। तो ये जो नंबर लिखे होते हैं इसी को एक मशीन के द्वारा स्कैन किया जाता है, और जहाँ से स्कैन करने पे ही हमको क्या मिलता है, उसका उसके डिटेल मिल जाती है कि ये कितने का है, कौन सा प्रोडक्ट है, इस पर क्या क्या चल रहा है, वो सारी चीज़ें। तो ये कहाँ मिलता है, इसको क्या कहते हैं, इनपुट डिवाइस। आपको ये लगभग अब सभी प्रोडक्ट से आपको ये इस तरीके की चीज़ देखने को मिल जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन, यह मल्टीटास्किंग का विस्तारित रूप है। एक प्रोग्राम से एक से अधिक ग्रेड एक ही समय में चलाते हैं। देखो ऐसा क्या करता है, ये मल्टीटास्किंग है तो क्या हो सकता है, चलिए बताइए। देखिए जब मल्टीटास्किंग का विस्तारित रूप, ये मल्टीटास्किंग का ही एक रूप है, ठीक है। एक प्रोग्राम एक से अधिक ग्रेड एक ही समय में चलते हैं। तो देखिए जब ऐसा चलते हैं, देखो मल्टीटास्किंग यानी कि मल्टीटास्क हो सकते हैं, तो जब एक प्रोग्राम एक से अधिक चल रहे हैं तो इसको मल्टी थ्रेडिंग भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मल्टी थ्रेडिंग भी कहते हैं। तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा। चलिए देखते हैं। देखिए इधर इसका आंसर नहीं दिया है, ये देखिए इसका आंसर ए दे रखा है, ठीक है। तो उसको क्या कहते हैं? मल्टी थ्रेडिंग। चलिए फिर क्वेश्चन नंबर 104, यह दृश्यों को डिजिटल रूप में कन्वर्ट करने में सक्षम होता है। कौन जो है उसको डिजिटल रूप में कन्वर्ट, हम लोग फोटो खींचते हैं तो फोटो से ही तो वो डिजिटल रूप में पहुंचाता है, वरना तो हम लोग नॉर्मल तो नेचुरल रूप में होते हैं। तो ये किसके द्वारा पहुंचे जाते हैं? ये वेब कैमरा या कैमरा जो भी होता है तो उसको हम लोग डिजिटल रूप में पहुँच जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 105, देखिए अब इसमें क्या है, लाइन प्रिंटर का उदाहरण है। लाइन प्रिंटर कैसा है, आपको प्रिंटर किसी भी तरीके के होंगे वो हमको क्या करेंगे, हमको आउटपुट देते हैं। हमारे पास एक हार्ड आउटपुट मिल जाता है, एक हार्ड कॉपी मिल जाती है जिसको हम लोग हाथ में लेके पढ़ सकते हैं, उसको रख सकते हैं या कैरी कर सकते हैं, ये सब कुछ। तो ये, ये लाइन प्रिंटर किसका उदाहरण होता है, ये होता है आउटपुट का। फिर क्वेश्चन नंबर 106, क्वेश्चन नंबर 106 क्या है, स्कैनर और डिजिटल कैमरा किसके उदाहरण हैं। देखो स्कैनर, ठीक है, स्कैन ऐसे करके एक ऊपर की तरफ ये विंडो ऐसे करके ऊपर उठाते हैं और इसमें यहाँ पे ऐसे करके डॉक्यूमेंट रखते हैं और इसको फिर पलट देते हैं और फिर क्या करते हैं, इसको स्कैन करते हैं। तो स्कैन हमारा कहाँ पे आ जाता है, तो स्कैनर हमारा क्या हो जाता है, वो इनपुट डिवाइस हो जाती है, ठीक। और कैमरा, कैमरा क्या करता है, कैमरा ऐसा करके फ़ोटो क्लिक करता है तो हमें कहाँ दिखाई देती है, वो स्क्रीन पे ऐसे ऐसे करके दिखाई देती है। तो जब हमें ये भी स्क्रीन पे दिखाई दे रही तो कैमरे ने भी क्या किया, जो हम लोग जिस स्थिति में खड़े थे उसका उसने क्या किया, फ़ोटो लेके इनपुट बना दिया। तो यानी कि स्कैनर और जो डिजिटल कैमरा है ये किसके उदाहरण हो जाएंगे, इनपुट डिवाइस के उदाहरण हो जाएंगे। फिर है चैन प्रिंटर का उदाहरण है। हमने अभी क्या बताया था, चैन प्रिंटर हो चाहे कोई भी प्रिंटर हो, प्रिंटर हमारे किसके उदाहरण होते हैं, आउटपुट डिवाइस के। चलिए देखते हैं इसमें, ये देखिए चैन प्रिंटर किसका उदाहरण हो जाएगा, आउटपुट का। किसका, आउटपुट का, ठीक है। कि प्रिंटर क्यों आउटपुट के उदाहरण हो जाएंगे, क्योंकि प्रिंटर क्या करता है, हमको प्रिंट करके हमको वो एक हार्ड कॉपी में प्रोवाइड करा देता है। तो वो जो जब भी हमें कोई कंप्यूटर हमें कोई भी चीज़ प्रोवाइड कराता है तो वो हमें आउटपुट देता है, हम जब उसको देते हैं तो वो हम इनपुट देते हैं। चलिए याद रखिएगा। फिर निम्नलिखित में कंप्यूटर माउस मूल रूप से प्रयोग किया जाता है। देखो कंप्यूटर माउस जो है, माउस के बारे में हम लोग पहले भी बात कर चुके थे कि माउस किस लिए यूज किया जाता है, ये जी यू आई के रूप में यूज किया जाता है। किसमें, जी you I. Ji you आई का मतलब क्या होता है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, ठीक है, ये याद रखिएगा। देखिए इसका जो सेकंड ऑप्शन में दे भी रखा है जी यू आई, और ये हम लोग पहले के जो है प्रैक्टिस सेट में देख चुके हैं, कर चुके हैं, तो जिन्होंने किया होगा तो उनको ये क्वेश्चन याद भी होगा। निम्नलिखित ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, कौन सा, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है और एक्सपी, विंडो एक्सपी जिसको बोलते हैं, ये भी हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑफिस ये है, ये हमारा सॉफ्टवेयर है।
तो ये क्या हो जाएगा, ये ओएस हो जाएगा, ये भी ओएस हो जाएगा और ये तीसरा वाला भी ओएस हो जाएगा, और चौथा वाला क्या हो जाएगा, ये सॉफ्टवेयर हो जाएगा। ठीक, चलिए फिर विंडोज एक उदाहरण है। विंडोज किसका उदाहरण है? देखो गैर गैर ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का या जीयूआई यानी कि ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का। देखो ये जीयूआई लिखा है, ये नॉन जीयूआई लिखा है, तो किसका उदाहरण हो सकता है बताइए जल्दी से। जीयू किस, विंडोज किसका उदाहरण होता है? देखो विंडोज़ में हमारे जब तक जीयूआई नहीं डालते हैं तो हमारे पिक्सल्स नहीं चलते हैं, ना ही हम उसमें कोई वीडियो या फोटोज़ को ओपन कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं होगा तो वो दिखाएगा किसमें, ग्राफिक में दिखाएगा ना। तो इसलिए विंडो किसका उदाहरण है, ये हमारा जीयूआई का उदाहरण है। चलिए देखते हैं, चलिए ऊपर है इसका आंसर, ये देखिए क्या दे रखा है, आंसर ए दे रखा है, तो किसका हो जाएगा, जीयूआई का। फिर चिप डिस्क क्या है? देखो जो चिप डिस्क है ये क्या है हमारे, देखो जो पहली बात तो जो चिप है और डिस्क, चिप डिस्क पूछा गया है, तो देखिए जो चिप होती है ये हमारे किसका, मेमोरी के लिए होती है, यानी कि ठीक, ये मेमोरी के लिए है। अब आप एक चीज़ ये बताइए कि अगर ये मेमोरी के लिए है और उसमें जो क्या नाम ये कह सकते हैं कि ये किस तरीके के, तो ये देखो माध्यमिक स्मृति हो जाएगा। किसका, देखो रजिस्टर हमारा कंप्यूटर के अंदर सबसे फास्ट मेमोरी यही बोलते हैं। स्टोरेज डिवाइस हमारी जितनी भी, ये भी चिप डिस्क है, ये भी हमारा स्टोरेज डिवाइस ही है, पर बात ये कर रहा है कौन सी स्टोरेज डिवाइस है। तो यहाँ पे देखो प्राथमिक वो होती हैं जो हमारी कंप्यूटर में रैम रोम जो इस तरीके की होती हैं, जो हमारी कंप्यूटर के साथ होती हैं, उनको हम प्राथमिक बोलते हैं, और ये माध्यमिक है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये किस तरीके की है, ये माध्यमिक है। फिर इनमें कौन सी भंडार स्टोरेज करती है अधिक डाटा, ठीक है, इनमें कौन सी जो है अधिक डाटा स्टोर करती है, ये कह रहे हैं, इसका मतलब ये है। तो देखो इसमें कौन जो है अधिक डाटा स्टोर करती है, देखो डीवीडी, सीडी, फ्लॉपी, एचबीडी। देखो सीधी सी बात समझिए, इसमें सबसे कम फ्लॉपी करती है जो आठ मैक्सिमम आठ साढ़े सवा आठ एम बी तक जो है कर सकती है। उसके बाद आता है सीडी, ये लगभग एक बार में इसमें एक सीडी में लगभग 200 कुछ दो सौ छप्पन एम बी ही शायद कुछ कर सकती है या 300 एम बी कर सकती है, इससे ज़्यादा नहीं। डीवीडी जो होती है हमारी ये लगभग एक जी बी के आसपास कर सकती है, और जो एच वी डी होती है ये लगभग लगभग चार से आठ जी बी तक इसमें स्टोरेज होता है। तो सबसे ज़्यादा इसमें कौन सी हो जाएगी, ये एच वी डी हो जाएगी। चलिए फिर 113, निम्न में सबसे धीमी स्मृति कौन सी है? सबसे स्लो पूछा जा रहा है। सबसे फास्ट तो हमारी रजिस्टर हो जाती है कि जैसे हमने इनपुट दिया वो तुरंत इतनी तेज़ करता है कि तुरंत आउटपुट मिल जाता है। तो देखो जो सबसे धीमी हो जाएगी वो कौन सी हो जाएगी, देखो प्राथमिक कंप्यूटर के अंदर होती है, यानी कि रैम, रैम बहुत फास्ट काम करती है, ठीक। तो रैम जब फास्ट काम करती है तो ये तो फास्ट में आ गई, ठीक।
माध्यमिक, माध्यमिक जो होती है, जैसे आपने देखा होगा जब भी कभी हम पेन ड्राइव लगाते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि डेटा उसमें जो है इतना फास्ट नहीं होता। कुछ में तो डेटा चलो ठीक है, मानते हैं कि किस, किसी किसी में तो जो है आपका 20, 25, 30, 35, 50 एम बी तक दे देता है, 50 एम बी पी एस दे देता है। लेकिन कुछ ऐसी होती हैं जिनमें आप कहो तो एक एक एम बी पी एस भी चलना मुश्किल हो जाता है। तो जो माध्यमिक जैसे चिप लगाई, कोई मेमोरी कार्ड लगाई, तो ये इस तरीके की, तो ये क्या होती है, ये स्लो होती है। मुख्य स्मृति जो कंप्यूटर के अंदर हार्ड डिस्क होती है वो काफ़ी फास्ट होती है, ठीक। और पीडी, देखो पीडी जो चिप होती है, सीधी सी बात समझिए, जैसे चिप हो गई हमारी, और ये जितनी भी इस तरीके की जो होती हैं चिप हो गई और मेमोरी कार्ड हो गई जो इस तरीके की, तो ये जो होती हैं ये मतलब उतनी फास्ट नहीं होती हैं। पीडी, पीडी भी हमारी जो है फास्ट होती है क्योंकि इसके अंदर जो है रजिस्टर्स की संख्या ज़्यादा हो जाती है, तो इसलिए पीडी भी फास्ट होती है, तो ये भी फास्ट। तो इसमें से स्लो कौन सा हो जाएगा, ये माध्यमिक वाला। चलिए, पहला वाणिज्यिक रूप से उपलब्ध कंप्यूटर कौन सा था, चलिए देखते हैं। ठीक, देखो वाणिज्यिक रूप से जब मैंने जनरेशन पढ़ाया था तो उसमें भी बताया था कि पहला कंप्यूटर कौन सा है, और उसके बाद में फिर एक जो एक दो बार ये सेट पेपर में भी आया, जो प्रीवियस ईयर का पेपर था उसमें शायद एक बार ये क्वेश्चन आया था कि वाणिज्यिक रूप से यूज किया जाने वाला कंप्यूटर कौन सा है, कुछ इसी तरीके से उसकी लैंग्वेज थी। तो क्या होता है, यूनिवैक। चलिए क्वेश्चन नंबर 115, निर्वात ट्यूब, ट्यूब यानी कि वैक्यूम ट्यूब। अब वैक्यूम ट्यूब देखिए, ये कल क्वेश्चन जब आया था मैंने आपसे इसको कमेंट में आंसर देने के लिए कहा था, वहाँ पे कमेंट में आंसर एक लड़की ने दिया भी था, दिव्या सक्सेना ने, और उसके अलावा किसी ने भी ये आंसर नहीं बताया है कि क्या होते हैं। मैंने चारों जनरेशन का पूछा हुआ था तो मैडम को सेकंड का नहीं पता था, तो उन्होंने कहा था कि सेकंड का कंफर्म नहीं, तो मैंने उनको कम, जो है कमेंट में बताया हुआ है कि सेकंड जनरेशन का क्या यूज हुआ था। देखो जो वैक्यूम ट्यूब थे वो हमारे प्रथम पीढ़ी में आए थे, दूसरे में, फिर तीसरे में और चौथे में। इसमें रजिस्टर यूज किए गए थे। तीसरी पीढ़ी में आईसी जो है इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज किया गया था, और चौथी पीढ़ी में प्रोसेसर का यूज किया गया था। फिर पांचवी पीढ़ी में क्या यूज किया गया, ये आप लोग मुझे कमेंट में करके बताइएगा कि पांचवी पीढ़ी में किसका यूज किया गया। तो यहाँ पे देखिए इसका पहली पीढ़ी हो जाएगा, देखिए ये आंसर सही हो जाएगा। फिर 116 कीबोर्ड का उपयोग हो हुआ था। कीबोर्ड, कीबोर्ड और मॉनिटर तीनों दोनों का उपयोग हमारी तृतीय पीढ़ी में हुआ था। ये जब हमने पीढ़ियों का जो वीडियो बनाया हुआ था जो उसमें मैंने आपको बताया, तो वहाँ पे यही दो चीज़ें आ गई थी। थर्ड में हमारा कीबोर्ड का यूज हुआ था और मॉनिटर, ठीक, मॉनिटर का यूज हुआ था। तो ये दो चीज़ें याद रखिएगा, ये दो चीज़ें यूज की गई थी थर्ड जनरेशन में। फिर निम्न में कौन सा शॉर्टकट की डेस्कटॉप को प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। देखो डेस्कटॉप के प्रदर्शित करने की बात कर रहा है, तो देखो अगर डेस्कटॉप प्रदर्शित करना है तो देखो विंडो लोगो के साथ में हमको क्या लेना पड़ेगा, हमको इसकी बात कर रहा है। देखो पहले तो विंडो लोगो पता होना चाहिए क्या होता है। जो हमारा जो इस तरीके से कीबोर्ड होता है उसमें आप यहाँ पे देखिएगा कंट्रोल होगा, फिर आल्ट होगा, उसके पड़ोस में ही एक आपको विंडो को की दी होगी, उसमें आपको चौकोर चौकोर ऐसे ऐसे करके बने हुए होंगे। तो ये जो होती है ये विंडो की की होती है।
और जो विंडो की की होती है वो डेस्कटॉप को प्रदर्शित करना है, तो डेस्कटॉप को प्रदर्शित करने के लिए विंडो के साथ हमको क्या लेना होता है, डेस्कटॉप को हम लोग डिस्प्ले भी कहते हैं और डेस्कटॉप भी होता है, डेस्क टॉप, ठीक। तो डेस्कटॉप में डी आता है ना, तो विंडो के साथ जब हम डी लेते हैं तो हमारा डेस्कटॉप प्रदर्शित हो जाता है, तो इसके लिए ये ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं, अच्छा ऊपर है आंसर। चलिए देखिए विंडो के लिए उसका सी हो जाएगा, विंडो प्लस डी, ठीक। फिर देखते हैं क्वेश्चन 118 क्या दिया है, कंप्यूटर में कंटेंट कॉपी कर दूसरे स्थान पर ले जाने र-, पर रखना क्या कहलाता है। देखो जब हमने कॉपी कर लिया तो उसने कंटेंट कॉपी कर तो लिया, अब उसको रखना है, रखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पेस्ट करते हैं ना। तो देखो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सी, पी पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। कंप्यूटर डॉक्यूमेंट कंटेंट पेस्ट करना है, शॉर्टकट क्या है, देखो सीधे बता दूं आपको, कंट्रोल प्लस सी कॉपी, ठीक, कंट्रोल प्लस एक्स, एक्स क्या होता है, काटना। हम लोग कोई भी चीज़ जैसे किसी की लिखी हुई है हमें नहीं समझ में आई तो हमने काट देते हैं, तो क्या हो जाता है, एक्स का मतलब होता है कट करना, और कंट्रोल प्लस we क्या होता है, ये होता है पेस्ट, ठीक है। तो याद रखिएगा, देखो कंट्रोल प्लस पी ये हमारा किसके लिए होता है, ये प्रिंट के लिए होता है, प्रिंट प्रीव्यू के लिए होता है, प्रिंट के लिए होता है। तो कंट्रोल एक्स हमारा कटने के लिए और पेस्ट करने के लिए, उसने पेस्ट करने की बात की है तो कंट्रोल we हो जाएगा इसका सही आंसर। फिर 120, वेबसाइट का मुख्य पेज क्या कहलाता है। देखो जो अगर किसी का भी जो मुख्य पेज है वो हमेशा होम पेज होता है, ठीक, क्या हो जाएगा, ये होम पेज हो जाएगा। चलिए फिर क्वेश्चन नंबर 21, कंप्यूटर बंद होने पर कहाँ से कंटेंट निकल जाते हैं। ठीक है, देखो जब कंप्यूटर बंद है तो उससे कंटेंट निकल जाने के बाद देखो स्टोरेज, स्टोरेज में तो हम कंप्यूटर का सभी आइटम ही सेव करते हैं, तो अगर वहाँ लाइट जाने के बाद या कंप्यूटर बंद होने के बाद अगर स्टोरेज में सब कुछ ये कंटेंट निकल जाएगा तो फिर हमारा उसमें सेव करने का मतलब ही क्या बचेगा। इनपुट, इनपुट से तो हम बताते हैं कि कंप्यूटर को क्या करना है। चलिए आगे देखिए, फिर क्या है इसका तीसरा ऑप्शन है आउटपुट, ठीक, आउटपुट हमें कंप्यूटर बताता है कि उसने क्या किया है। और मेमोरी, देखो मेमोरी प्राइमरी और सेकेंडरी दो तरीके की मेमोरी होती हैं, और जिसमें मेमोरी में ही हमारी क्या आती है, रैम, और वोलेटाइल भी होती है और नॉन वोलेटाइल दो इसमें आती हैं। देखो जो रैम होती है यही एक होती है कि जब लाइट चली जाए या कंप्यूटर बंद हो जाए तो उसके अंदर रैम जो है हमारी बिल्कुल क्लीन हो जाती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ये डी वाला।
फिर माइक्रोसॉफ्ट स्प्रेडशीट का एक्सटेंशन क्या होता है? देखो एक्सप्रेस स्प्रेडशीट की बात करेगा तो डॉट एल एस होता है। क्या होता है? डॉट एल एस, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट का है, ये स्प्रेडशीट का है, ये प्रेजेंटेशन का है, और ये शायद ये नहीं मुझे याद आ रहा है किसका है। चलिए ये इसका क्या हो जाता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सप्रेस शीट का ये एक्स एल एस हो जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर तेईस, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मेल मर्ज क्या निर्दिष्ट करता है? देखो मेल मर्ज जो निर्दिष्ट करता है वो जो जैसे मर्ज करने की बात, जब देखिए मर्ज करना क्या होता है, ऐसे करके दो चीज़ें आई, इनको मर्ज करके हमने एक बना दिया, तो ये मर्ज करना होता है कि जब दो चीज़ें मिलके या दो या दो से अधिक चीज़ें मिलके जब एक बना दें तो उसको मर्ज कहते हैं। और मेल की बात कर रहा है तो कई मेल मिलके जब मर्ज हो जाएंगे एक बन जाएगा, तो उसको क्या कहेंगे, मेल मर्ज। देखो डॉक्यूमेंट का अंत बिल्कुल नहीं, कंप्यूटर डॉक्यूमेंट का आरंभ बिल्कुल नहीं, ईमेल के एक साथ कई लोगों को भेजना, देखो कई लोग शामिल हो गया तो यहाँ पे जब मेल मर्ज, तो जब चाहें तो वहाँ की बात आ रही है तो लोगों को, कई लोगों को भेजना कि कई लोग शामिल हो गए। जब ज़्यादा काम एक साथ होगा तो उसको एक ही साथ में किया जाए, ज़्यादा काम एक साथ में या ज़्यादा लोगों को या जो भी है, तो ज़्यादा वही एक काम करना लेकिन ज़्यादा लोगों के लिए, तो वो क्या हो जाएगा, मर्ज हो जाता है। तो ईमेल एक साथ कई लोगों को भेजना ये हो जाता है। चलिए फिर मॉड्यूलेटर क्या होता है? देखिए जब शायद ये प्रैक्टिस सेट 10 या प्रैक्टिस सेट 9 में मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर दोनों चीज़ें आई थी, तो मैंने इसका बताया था कि क्या होता है। ठीक, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर का सामान्य रूप है। तो देखो मॉड-, मॉडेम जो होता है वो हमारा मॉड-, ये मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर का काम करता है। हमारे जो उधर से नेटवर्क आते हैं वो इसमें मॉडेम में जाके हमारा मॉड्यूलेट हो जाता है, और जब वो ऐसे करके उसी से जो है डीमॉडुले डी do do modulator हो जाता है, डीमॉड्यूलेटर। तो याद रखिएगा जो मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर का काम होता है वो मॉडेम के जरिए से होता है। ठीक है, ये मैंने शायद प्रैक्टिस सेट 9 या प्रैक्टिस सेट 10 में ऐसा क्वेश्चन आया था, तब मैंने इसको एक्सप्लेन किया था। ये हो जाएगा इसका सही आंसर। सूचना राजपथ किसे कहते हैं? चलिए इसके आंसर देखते हैं क्या है। सूचना राजपथ यानी कि सूचना इंफॉर्मेशन, ठीक है, और राजपथ मतलब रोड जो होगा, ठीक है, तो वो किसके जरिए से जाएगा, तो यानी कि इंफॉर्मेशन कहाँ से जाती है। उसने ये कहा कि जो इ-, इ-, राजपथ का मतलब होता है रास्ता, तो इन्फॉर्मेशन जाने का रास्ता क्या, क्या इलेक्ट्रॉनिक मेल है, क्या खाली इलेक्ट्रॉनिक मेल ही ऐसा है जहाँ से हम सब कुछ भेज सकते हैं या कुछ हम लोग ढूंढ सकते हैं या जा सकते हैं? ऐसा तो नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक मेल से तो सिर्फ मेल जाते हैं। फिर सेलुलर फ़ोन, देखो सेलुलर फ़ोन से तो हम कर तो बहुत कुछ सकते हैं इसमें, लेकिन मेन फीचर जो होता है वो कॉलिंग के लिए ये बनाया गया है। ठीक है, फिर आते हैं इंटरनेट। इंटरनेट एक ऐसा जरिया है जो हम लोग इसी के रास्ते से हम लोग देश विदेशों में एक बार में कनेक्ट हो सकते हैं, कुछ भी भेज सकते हैं, कुछ भी प्राप्त कर सकते हैं, और ये सारी चीज़ें यानी कि डाउनलोडिंग और अपलोडिंग कर सकते हैं। तो किसके माध्यम से हम लोग ये राजपथ जो होता है वो क्या होता है, इन्फॉर्मेशन का, सूचना का राजपथ क्या होता है, इंटरनेट होता है।
चलिए, यदि आप एम एस वर्ड में रिसायर के बजाय रिसीव टाइप करेंगे तो कौन आपको बदल देगा? देखो जब हम लोग इसकी जगह पे ये टाइप करेंगे तो सिंपल सी बात है, ये हमने मिस स्पेल कर दी तो इसको क्या करेगा, वो ऑटो करेक्ट करेगा। ठीक है, तो ऑटो करेक्ट करने के लिए इसमें देखो चौथा ऑप्शन दे रखा है कि वो ऑटो करेक्ट कर देगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 127, क्वेश्चन नंबर 127 क्या एम एस वर्ड में स्पेलिंग ग्रामर चेकिंग का शॉर्टकट क्या होता है? देखो ये क्वेश्चन बहुत बार आया है, एफ सेवन होता है, याद रखिएगा सिर्फ एफ सेवन होता है और कुछ नहीं होता है। और अभी शायद ये कल वाले में ही, कल जो हम लोग 1000 क्वेश्चन की सीरीज कर रहे हैं उसी में आया है, या Practice Set 10 या 9 में ये किसी में आया हुआ है कि ग्रामर चेकिंग के लिए जब बात आती है, जो स्पेलिंग ग्रामर चेकिंग होती है उसको एफ सेवन से हम लोग एम एस वर्ड की बात कर रहे हैं, एफ से एम एस वर्ड में अगर एफ सेवन प्रेस करके हम देखेंगे तो उसमें ग्रा-, स्पेलिंग ग्रामर चेकिंग जो होगी वो अपने आप एक्टिव होकर बता देगी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ये। फिर विंडोज़ एम ई यानी कि विंडोज़ एम ई, एम ई जो है वो क्या शब्द बनाता है? ठीक है, देखिए मिलेनियम है, माइक्रो एक्सपर्ट है, माइक्रो, ये माइक्रो है, ये माइक्रो है। ठीक है, देखिए माइक्रो और माइक्रो में काफ़ी अंतर होता है। चलिए आगे देखते हैं इसका चौथा भी ऑप्शन क्या है, मल्टी एक्सपर्ट। चलिए अब पहले तो इसके क्वेश्चन को दोबारा से समझते हैं ये क्या है। ठीक, लिखा हुआ है कि, अ, विंडोज़ एम ई में एम ई क्या है। एम ई देखिए, एम ई जो है वो मिलेनियम होता है। ठीक, देखिए मिलियन अलग चीज़ होती है, मिलेनियम अलग चीज़ होती है। तो विंडोज़ एम ई में इसका जो है एम ई का फॉर्म क्या हो जाएगा, वो एम ई हो जाएगा, यानी कि मिलेनियम हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। फिर लिखा है कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर कोड में हुई त्रुटियां ढूंढने के लिए प्रयोग किया जाता है। देखो जब त्रुटियां ढूंढ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि त्रुटियां ढूंढ रहे हैं तो सिंपल सी बात है, त्रुटि होने को हम लोग बगिंग कहते हैं, ठीक है, डीबग उसको बग कहते हैं, ठीक है, और बगिंग कहते हैं। लेकिन जब उसको ढूंढ के जब ढूंढना होता है तो हम लोग उसको डीबगिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, डीबगिंग। तो ये हो जाएगा डीबगिंग। फिर क्वेश्चन नंबर 130, वह हार्डवेयर डिवाइस जो कंप्यूटर डेटा तो अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित कर देता है। वह हार्डवेयर डिवाइस जो कंप्यूटर डेटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित कर देता है। देखो जब अर्थपूर्ण की अर्थपूर्ण की बात हो रही है तो देखो कोई भी इंफॉर्मेशन हम कंप्यूटर को इनपुट के माध्यम से देंगे तो ऐसे करके एक छोटी सी ये चिप लगी हुई होती है जिसको हम लोग प्रोसेसर बोलते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन पहले यहाँ पे जाती है, प्रोसेस होती है, प्रोसेस होने के बाद में वो बताता है कि तुमको अब क्या करना है, यानी कि कंप्यूटर प्रोसेस जो है प्रोसेसर में प्रोसेस होने के बाद बताता है कि हमने क्या इनपुट दिया है और उसको करना क्या है। तो ये जो अर्थपूर्ण इन्फॉर्मेशन में परिवर्तित करता है तो वो कौन करता है, ये प्रोसेसर का काम होता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 131 चलिए देखते हैं। कंप्यूटर प्रोग्रामों को हाई लेवल लैंग्वेज के रूप में लिखकर मानव द्वारा पढ़ने योग्य योग्य प्रोग्राम के अनुवाद को कहा जाता है। ठीक है, देखो प्रोग्राम, ट्रांसलेटर और सोर्स कोड, ये तीन चीज़ें हैं। ये तीन चीज़ें जो हैं, प्रोग्राम हमारा क्या होता है, इंफॉर्मेशंस का एक समूह होता है, यानी कि ग्रुप ऑफ इंफॉर्मेशन होती है। ट्रांसलेटर हमारा काम क्या करता है कि किसी दूसरी लैंग्वेज को किसी दूसरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है। देखो जो सोर्स कोड होते हैं, ये सोर्स कोड क्या करते हैं, ये सोर्स कोड तभी ये बनाए ही इसलिए गए हैं कि किसी भी लैंग्वेज में या किसी भी आप कोड में कुछ भी आप लिख के देंगे तो कंप्यूटर क्या करेगा, उसको हमारे पढ़ने योग्य बनाएगा या हमारे समझने योग्य उसको वो ट्रांसलेट करता है। कौन? कंप्यूटर उसको। तो कंप्यूटर को हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के रूप में लिखकर मानव द्वारा पढ़ने योग्य अनुवाद करने को क्या कहा जाता है, ये सोर्स कोड के माध्यम से किया जाता है। देखिए सोर्स कोड के माध्यम से कंप्यूटर क्या करता है, कंप्यूटर तो अपने आप हाई लेवल लैंग्वेज में समझ लेता है कि हाई लेवल से वो कन्वर्ट कर लेता है किससे, ट्रांसलेटर से, किससे, कंपाइलर हो गया, असेंबलर हो गया और ये जो भी होता है, ठीक। तो इनसे क्या करता है, वो ट्रांसलेट कर लेता है, वो समझ लेता है। फिर हमको समझाना है तो वो किसके माध्यम से समझाएगा, सोर्स कोड के माध्यम से, क्योंकि हम लोगों को मशीनी लैंग्वेज और हाई लैंग्वेज दोनों नहीं आती हैं। तो वो क्या करता है, सोर्स कोड की मदद लेता है और उसको ट्रांसलेट करके हमको बाहर निकाल के देता है। देखो इसका आंसर सी सही है, सोर्स कोड। ठीक है, कंपाइलर एक हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए, कंपाइलर जो है एक हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को में ट्रांसलेट करता है। देखो हमने क्या बताया था, कोई भी ट्रांसलेट करेगा किसी भी तरीके की लैंग्वेज को कंप्यूटर के लिए तो वो हमेशा किस में करेगा, मशीनी लैंग्वेज में। ठीक है, क्योंकि कंप्यूटर क्या है, मशीनी लैंग्वेज समझता है और ये क्या समझता है, सिर्फ कंप्यूटर अब जीरो और वन को ही समझता है। और जीरो और वन क्या होते हैं ये आप लोग कमेंट करके बताइए। ठीक है, चलिए फिर लिखा है सॉफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य है डेटा को में बदलना। देखो प्राथमिक का जो सॉफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य होता है वो डेटा को किस में बदलना होता है, इंफॉर्मेशन में बदलना होता है। जब तक डेटा जो है इंफॉर्मेशन में नहीं बदलेगा तब तक क्या होगा कि वो जो वर्क करना है वो कंप्यूटर समझ ही नहीं पाएगा। तो डेटा को इंफॉर्मेशन में बदलना होता है, ये याद रखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर 134, इनमें कौन कंप्यूटर का ऐच्छिक भाग है, यानी कि एक्सटर्नल डिवाइस है। ठीक है, देखो जो एक्सटर्नल डिवाइस की बात आएगी, देखो प्रिंटर, ये एक्सटर्नल डिवाइस इसलिए नहीं कह सकते हैं क्योंकि कंप्यूटर के जो पार्ट होते हैं जितने भी, उसमें प्रिंटर हमारा काउंट होता है। हार्ड डिस्क, देखो एक तो कंप्यूटर के साथ में अंदर दी जाती है तो उसको कभी भी हम लोग उसमें काउंट नहीं करते हैं।
ठीक, मॉडेम, मॉडेम को भी एक्सटर्नल यानी कि ऐच्छिक भाग नहीं कह सकते हैं, क्योंकि इंटरनेट के लिए जब देखा जाता है तो मॉडेम को ही देखा जाता है। चिप ड्राइव, देखिए उसके अंदर कई तरीके की जो चिप लगी होती हैं, जिनको हम लोग जो है चिप ड्राइव जो होती हैं वो कई चिप ड्राइव भी होती हैं कंप्यूटर के अंदर, तो वो भी उसका जो है एक्सटर्नल डिवाइस नहीं होता है। एक्सटर्नल डिवाइस सिर्फ और सिर्फ कौन सा होता है, हार्ड डिस्क। जैसे हमने कोई भी काम करना तो हमने बैकअप ले लिया हार्ड डिस्क में, और वो हमारे कई तरीके के आते हैं, G B, T B, Z B, इस तरीके से आते हैं। तो याद रखिएगा ये इसका जो एक्सटर्नल पार्ट होता है वो हार्ड डिस्क होता है। ठीक, फिर एक कॉलम में टेक्स्ट सामान्यतः किस लाइन का होता है। ठीक, देखो जब टेक्स्ट की बात कर रहा है कि वो एक कॉलम में जो लाइन किस लाइन का होता है ये बताना। देखो जस्टिफाइड लिखा है, राइट लिखा है और सेंटर लिखा है। ठीक, देखो सबसे पहली बात तो एक और इसका ऑप्शन है वो भी देखते हैं वैसे, लेकिन याद रखना कि जब हम लोगों ने ये पढ़ा हुआ था तो उसमें हमने बताया था कि जो टेक्स्ट होता है सामान्यतः किस लाइन में लिखा होता है, और कॉलम की बात कर रहा है तो कॉलम में याद रखिएगा किधर से लिखा जाता है। ये आप लोगों को मैंने एक बार नहीं, जब ये इस तरीके के क्वेश्चन आए थे तो मैंने कई बार बताए हैं। देखो लेफ्ट में, तो देखो चलिए इसके बाकी उधर ही पहुंचते हैं। ठीक, एक कॉलम में जो टेक्स्ट होता है सामान्यतः हमेशा जस्टिफाइड के रूप में लिखा होता है। किसका? जस्टिफाइड के रूप में। क्यों? क्योंकि ये चीज़ जब मैंने देखी है, जब मैंने सेट पेपर में जब आई थी तो मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था कि राइट कब जाता है, लेफ्ट कब जाता है, सेंटर में कहाँ पे होता है और जस्टिफाइड। देखिए आप, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अभी तक देखिए उसमें 21 वीडियो डाले जा चुके हैं। किसमें? आपके जो प्लेलिस्ट है उसमें जितने भी प्रैक्टिस सेट हैं और अभी तक जितने भी हैं, या उसे शॉर्ट फॉर्म का है या फुल फॉर्म का है या शॉर्टकट कीज़ का है या जनरेशन का है, जो भी वीडियो आपने मांगे उसमें अभी तक 21 वीडियो हो चुके हैं। और 21 वीडियो का मतलब है कि लगभग सत्रह अठारह वीडियो, सत्रह अठारह दिन से ये वीडियो डाले जा रहे हैं। और एक दूसरी प्लेलिस्ट भी है, उसमें कुछ थ्योरेटिकल चीज़ें पड़ी हुई हैं और कुछ चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट चीज़ें पड़ी हुई हैं। तो आप लोगों ने अभी तक अगर वो चीज़ नहीं देखी है तो आप लोग जाइए उसको देखिए। देखिए उससे क्या होगा कि आपकी कुछ चीज़ें जो हैं क्लियर हो जाएंगी। जैसे जनरेशन का वीडियो जब मांगा था और जिन जिन ने जनरेशन का वीडियो पूरा देखा है, मैं गारंटी दे रहा हूँ कि उनसे ये जो अभी जनरेशन के जितने भी वीडियो क्वेश्चंस आ रहे हैं, आपसे एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा जनरेशन का, ये मैं कह रहा हूँ आपसे। ठीक है, रही बात आपकी फुल फॉर्म्स की, तो फुल फॉर्म देखिए, देखिए कंप्यूटर में इतनी ज़्यादा फुल फॉर्म है कि अगर देखिए सबको याद कराने के बैठेंगे तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट ढूंढ के लेके आए थे, अगर आप वो देखते हैं तो इतना ज़रूर है कि आपको 10 में आपको 8-9 तो पता ही होंगे, 8 से 9 पता ही होंगी। ठीक है, और जो शॉर्टकट कीज़ लेके आए थे वो इंपॉर्टेंट इसलिए भी थी क्योंकि देखिए हमारे हर चैप्टर में अलग-अलग शॉर्टकट कीज़ होती हैं, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में अलग होती हैं, लिब्रे ऑफिस में कुछ चेंज हो जाता है, ठीक, वर्ड में अलग होती हैं। तो देखिए कुछ चीज़ें जो कभी नहीं चेंज होती, चाहे लिब्रे ऑफिस हो चाहे ऑफिस हो। ठीक है, तो ये याद रखिएगा कि कुछ चीज़ें हमेशा आपको ध्यान में रखनी होती हैं कि क्या करना है और कैसे करना है, तो इसीलिए आपको वो 3 वीडियो अलग से प्रोवाइड कराए गए थे। आप लोग जाइए उसको एक बार ज़रूर देखिए और आप लोग वहाँ से बहुत कुछ सीखेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका जस्टिफाइड हो जाएगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर 136, चलिए देखिए क्या है, सबसे कॉमन प्रकार की स्टोरेज डिवाइस है। देखो सबसे कॉमन प्रकार की अगर पूछी जाएगी तो वो ऑप्टिकल है आज के टाइम में ज़्यादातर। क्यों? क्योंकि मैग्नेटिक टेप रखना, संभालना और इनका बड़ा मुश्किल काम था। फ्लैश मेमोरी, देखो फ्लैश मेमोरी का यूज़ तो किया करते ही नहीं क्योंकि थोड़ा सा महंगा और इसको रख रखाव वाला इसमें भी आता है। तो सबसे ज़्यादा कॉमन की बात की जा रही है, जो सबसे ज़्यादा यूज की जाती है, तो ये ऑप्टिकल होता है। आज के टाइम में ज़्यादातर जो भी हमारे लैपटॉप, कंप्यूटर, मोबाइल और ये सारी चीज़ें आ रही हैं, ये किस तरीके की आ रही हैं? ये सब ऑप्टिकल वाली ही यूज की जा रही हैं। देखिए फिर क्या है, मेमोरी क्षमता, मेमोरी कैपेसिटी मापी जाती है। देखो मेमोरी कैपेसिटी की बात आएगी तो देखो हमेशा किस में नापी जाती है, मेगा बाइट में, ठीक, एमबी में, जीबी, एमबी, जेडबी, टीबी, ये सब। देखिए जेडबी पहले नहीं आता, टीबी पहले आता है, जेडबी उसके बाद में आता है, ठीक है। तो ऐसे, तो अब देखिए ये मेगाबाइट में क्यों नापा जाता है। देखो हम लोग वैसे तो फिर स्टार्ट तो बाइट, फिर केबी, फिर किलोबाइट, फिर उसके बाद में जो है हमारा मेगाबाइट, फिर हमारे बाद गीगाबाइट, फिर जो है ऐसे करके तो ये सारी चीज़ें चलती हैं। तो देखिए जब भी हम लोग एमबी में नापते हैं, एमबी में नापने का मतलब अगर हमें टीबी भी पूछा जाएगा तो कितने एमबी मिलके हमारा जो है जीबी बनाएगा, 1024, ठीक। अब ये तो एक जीबी बन गया और एक कितने जीबी मिलके जो है हमारा ये बनाएगा टीबी, तो यानी कि इसमें अभी हमें 1024, तो ये जीबी हुए, ये दस सौ चौबीस जीबी मिलेंगे तब हमारा ये बनेगा। तो ऐसे ऐसे करके मल्टीप्लाई करते करते आगे बढ़ते हैं तब हमारा ये आंसर आता है। तो यानी कि मेमोरी जो नापी जाती है वो किस में नापी जाती है, मेगाबाइट में, याद रखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर 38, किसी डायरेक्टरी को हटाने के लिए कौन सा आदेश दिया जाता है। देखो जब डायरेक्टरी की बात करते हैं तो डायरेक्टरी देखो बनाई हमारी डॉस में जाती हैं, ठीक है, वहीं पे हम लोग डायरेक्टरी DIR करके बनाते हैं, DIR command देते हैं उसको, तो ऐसे करके DR या DIR दी जाती है। मुझे काफ़ी टाइम हो गया है डॉस को यूज किए हुए, मुझे एग्जैक्टली नहीं याद है कि उसमें कमांड क्या देते हैं, DIR देते हैं या DR देते हैं। तो उसको जब हटाने की बात आती है तो उसको RD करते हैं। क्या करते हैं, RD, ठीक। तो देखिए ये किस ऑप्शन में, ये आपको सी वाले ऑप्शन में मिल जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। लैन की बात कर रहा है, लोकल एरिया नेटवर्क से जुड़े कंप्यूटर क्या होते हैं। देखो लोकल एरिया नेटवर्क का मतलब होता है कि एक लिमिटेड एरिया, ठीक है, और ये कंप्यूटर के मतलब इंटरनेट के लिए यूज किया जाता है। तो उससे जुड़े कंप्यूटर क्या होंगे, तेज चलेंगे। हाँ बिल्कुल तेज चल सकते हैं।
ऑफलाइन जा सक ऑनलाइन जा सकते हैं, हाँ जा सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अभी और भी देखना पड़ेगा। इन्फॉर्मेशन और पेरिफेरल उपकरण शेयर कर सकते हैं, हाँ ये बिल्कुल एग्जैक्ट सही हो जाएगा। क्यों? देखो इन्फॉर्मेशन और पेरिफेरल का मतलब होता है कि जैसे आपने देखा होगा कई बार हम लोग डेस्कटॉप पे पड़ी हुई चीज़ दूसरा कंप्यूटर जब मांगता है कि भाई वो डेस्कटॉप पे पड़ी है मुझे परमिशन दे दो, या हम लोग कहीं मान लीजिए जैसे आप अपनी सिटी में बैठे हुए हैं और आपके बीच में चार पाँच किलोमीटर का डिस्टेंस है, लेकिन वहाँ पर क्या है कि कोई आपको कोई चीज़ चाहिए और आप उसको डायरेक्टली नहीं भेजना चाह रहे, सीधे आपका ऐसा समझ लीजिए वो एक्सेस मांग रहा है। तो एक्सेस किसके ज़रिए से हम लोग उसको प्रोवाइड करते हैं? लैन के जरिए से ही। वो हमसे एक्सेस मांगता है, हम उस पर जैसे ही यस करते हैं वो हमारे कंप्यूटर का एक्सेस ले लेता है, उसको जो फाइल चाहिए होती है वो डायरेक्टली वहीं से उसको एक्सेस करके देख सकता है। ठीक है, तो ये क्या होता है, ये लैन के जरिए से ही पॉसिबल होता है। क्वेश्चन नंबर 140, आपके कंप्यूटर में निम्न में कौन सी मेमोरी दर्शा दर्शाते हैं? देखो हमारे में अगर बात की जाएगी तो देखो रैम तो होती है, डीएसएल नहीं होती, यूएसबी पोर्ट होता है, लैन हमारे में नहीं, तो ये तीनों क्या हो जाएंगे, ये तीनों नहीं बचेंगे, रैम ही हमारे मेमोरी में मेमोरी दर्शाते हैं। ठीक, क्वेश्चन नंबर 141, टेप ड्राइव डेटा को एक्सेस ऑफर कहा जाता है, ये किस तरीके की होती है? देखो जो टेप ड्राइव होती है, जैसे हमारी जो नहीं पहले ऐसे करके कैसेट चलती थी जिसमें इस तरीके से दो गोले बने होते थे और यहाँ पे उसमें जो है ऐसे करके टेप लगा होता था, वो टेप चलता था तो गाने वाने बजते थे। तो ये क्या होता था, ये रैंडम टाइप के होते थे। ये टेप ड्राइव डेटा को एक्सेस ऑफर करता था, कैसा? रैंडम। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, रैंडम। क्वेश्चन नंबर 142, फ्रीड फ्रीडी फंड मीनिंग, जो अच्छा फ्रीडी लिखा है, प्री फंड मीनिंग है ये, pre pre fund meaning, pre define है। अच्छा, प्री डिफाइन मीनिंग कैरेक्टर को क्या कहते हैं? देखो जो प्री डिफाइन जो मीनिंग होता है, जो प्री डिफाइन जो है उसके जो कैरेक्टर होते हैं उसके समूह को हम लोग फाइल कहते हैं। कैसे? देखो वो फाइल में ही आपको पहले सब कुछ बता दिया जाता है या जो भी होता है उस तरीके से ही होता है कि उसमें हम लोगों को चीज़ें पता होती हैं, वो इन्फॉर्मेशन का एक समूह होता है, तो उसमें इन्फॉर्मेशन पहले से होती है। तो जो वाले कलेक्टर का समूह जो समूह होते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, फाइल कहते हैं। चलिए पेज नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 143, एक यूनिक नाम होता है जो अपने सूचना की किसी फाइल को देता है। देखो जब जैसे हमारा ये फोल्डर बना हुआ है, हमें पता है कि इसमें सारी की सारी हमने फ़ोटोज़ डाल रखी हैं और ये जो फ़ोटोज़ हैं तो इसको हम लोग क्या करेंगे, ऊपर इसके फोल्डर के ऊपर नाम क्या लिख देंगे, फोल्डर तो खाली तो फोल्डर रखेंगे नहीं, क्योंकि अब हमें मान लो दोबारा देखना है तो क्या हम सारे फोल्डर खोल के रखेंगे, नहीं। तो हम लोग इसको क्या नाम दे देंगे, फ़ोटोज़। अगर ये किसी से रिलेटेड है तो उसका भी नाम डाल देते हैं कि हाँ। तो यूनिक नाम क्या होता है, ये किसी का जो जैसे ये जो फाइल है उसी का नाम हो जाता है। तो इसका क्या यूनिक नेम क्या हो जाता है, फाइल नेम। तो इसकी जो फाइल नेम है उसी से हम पता चल जाता है कि इसके अंदर क्या होगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, फाइल नेम। चलिए क्वेश्चन नंबर 144, प्रथम विद्युत इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर की बात कर रहा है। तो देखो प्रथम विद्युत इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था हमारा वो मार्क वन था। कौन सा था, मार्क वन। किसने बनाया था, सी डैक ने बनाया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 145, ट्रांजिस्टर क्या होते हैं। ट्रांजिस्टर हमारे जो है एक तरीके की मेमोरी होती है, ठीक है। नहीं ट्रांजिस्टर क्या, हाँ वो तो रजिस्टर होता है, अच्छा सॉरी, देखिए कन्फ्यूजन हो गई थी ट्रांजिस्टर और रजिस्टर में। ट्रांजिस्टर हमारे एक तरीके के सेमीकंडक्टर होते हैं, इन्हीं को जो था वो हमारा सेकेंड जनरेशन में यूज किया गया था। पहले वैक्यूम ट्यूब यूज किए जा रहे थे ट्रांजिस्टर, फिर उसके बाद में ट्रांजिस्टर यूज किए जाने लगे थे, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि सेकेंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर का यूज किया गया था और ये क्या होते हैं, सेमीकंडक्टर होते हैं। तीसरे में आईसी यानी कि इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज किया गया था। फिर चौथे में क्या था कि हज़ारों इंटीग्रेटेड सर्किट को मिला के एक हमारा प्रोसेसर बनाया गया था। और पांचवा, पांचवें में क्या था कि हज़ारों नहीं लाखों इंटीग्रेटेड सर्किट को मिला के एक माइक्रो प्रोसेसर बना दिया गया था। और यही जो है आज के टाइम में इसमें हज़ारों थी तो इसकी स्पीड के हिसाब से जब इसमें लाखों कर दी गई तो इसमें क्या हुआ, इसकी स्पीड बढ़ गई। तो याद रखिएगा ट्रांजिस्टर क्या होते हैं, ये सेमीकंडक्टर होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 146, माइक्रो कंप्यूटर। देखिए माइक्रो मैक्रो दो तरीके के होते हैं। माइक्रो कंप्यूटर इंटरनल मेमोरी कितनी होती है, माइक्रो कंप्यूटर की बात कर रहा है। देखो केबी में है कितनी, 260 केबी, 250 केबी, 270 केबी। चलिए इसके जो है आगे का देखते हैं। फिर 256। आपने अभी तक इधर देखे थे कितने कितने के थे, 260, 250, 270। क्या आपने कभी सुना है कि इस तरीके की कोई मेमोरी होती है? कितनी कितनी होती है, 256, 512, फिर उसके बाद 1024, फिर ऐसे ऐसे बढ़ती चली जाती है ना। तो आप खुद सोचिए इसके लिए सही ऑप्शन क्या हो जाएगा। अगर आपको मान लीजिए, चलिए एक बार को यहाँ पे आप इसको ये कह रहे होंगे मैं देख के पढ़ा रहा, चलो मान लेते हैं मैं देख के पढ़ा रहा, लेकिन आप लोग खुद सोचिए वहाँ पे 60 लिखा था, 50 लिखा था और 70 लिखा था। क्या आपको कभी ये इस तरीके की मेमोरी देखने को मिली है? हमेशा 256 कहा जाता है ना कि जब भी आप लोग मेमोरी कार्ड की देख, आप लोग मोबाइल देखते होंगे, चलिए मोबाइल की बात ले लेते हैं। आप जैसे एप्पल का ही फ़ोन ले लीजिए, आप लोग एप्पल के फ़ोन को देखते हैं तो उसमें क्या कहते हैं कि इतनी रैम और दो सौ छप्पन जी बी का स्टोरेज है। क्या आपने कभी उसमें सुना कि 250 का स्टोरेज है, 260 का स्टोरेज है, 270 का है? नहीं सुना ना।
आप मेमोरी कार्ड खरीदते हैं या कोई फ़ोन खरीदते हैं तो फ़ोन में क्या होता है कि मैक्सिमम कितना एक्सपेंड कर सकते हैं, इसको कितना एक्सटेंड कर सकते हैं, कितना कर सकते हैं, 512, 256 तक मेमोरी कार्ड के माध्यम से हम इसको बढ़ा सकते हैं। तो पहला तो हमारा 226 होता है वैसे तो मेमोरी कार्ड में, अब तो पहले तो हमारे 512 एम बी का, दो सौ छप्पन जी बी का, ठीक है, और एम बी में आते थे पहले, ये एम बी में आते थे, फिर अब जी बी में आने लगे। तो अब क्या है, अब थोड़े दिनों बाद टी बी में आने लगेगा। जैसे जैसे आपकी जो है क्षमताएं बढ़ती जाएगी, लोगों की यूजेस बढ़ते जाएंगे, इसकी चीज़ें बढ़ती जाएंगी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, 256। चलिए क्वेश्चन नंबर 147, आजकल इस्तेमाल हो रहे कंप्यूटर किस श्रेणी में आते हैं? देखो अभी के टाइम में जो हम लोग कंप्यूटर यूज कर रहे हैं ये हमारे डिजिटल में चले जाते हैं। किस में जाते हैं? डिजिटल में, ठीक। चलिए आगे देखते हैं, सॉरी क्वेश्चन नंबर 148, 0 और 1 को या बिट कहते हैं। 0 और 1 को हम लोग क्या कहते हैं भाई, हमने अभी बताया था कि कंप्यूटर किस लैंग्वेज में हमारी बात समझता है, 0 और 1 में। और ये क्या होता है, ये एक बाइनरी नंबर होता है। बाइनरी नंबर हमेशा दो ही होते हैं। बाइनरी नंबर्स की संख्या पूछी जाती है कितनी होती है, तो याद रखिएगा बाइनरी नंबर सिर्फ दो ही होते हैं, 0 और 1 को क्या कहते हैं, बाइनरी नंबर कहते हैं, ठीक, याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, देखिए 0 और 1 को बाइनरी अंक या बिट कहते हैं, याद रखिएगा। देखिए इसका सही आंसर भी 1 है, ठीक। कंप्यूटर में तैयार किए गए प्रोग्रामों के समूह को कहते हैं, क्या कहते हैं? देखो जो उसमें प्रोग्रामों के समूह, मैंने आपको बताया था कि जो प्रोग्रामों के समूह होते हैं वो क्या कहलाते हैं, सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। तो इसमें देखिए हार्डवेयर, कार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, क्या ए और बी दोनों हो सकते हैं? ए और बी, हार्डवेयर और कार्डवेयर नहीं। जो प्रोग्रामों का समूह होता है वो क्या होता है, वो हमारा सॉफ्टवेयर होता है। तो देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सॉफ्टवेयर। चलिए अगले पेज पे चलते हैं। देखिए इसमें अब आप लोग जो क्वेश्चंस देख रहे होंगे वो देखिए इतने इजी नहीं हैं। देखिए आपने अगर पढ़े हुए हैं कहीं ना कहीं तो ये देखिए आपको इजी लगेंगे, लेकिन हाँ मानते हैं कि जो स्टार्टिंग के 100 क्वेश्चंस थे उसमें बहुत सी छोटी-छोटी चीज़ें पूछी गई थी। लेकिन आप लोग खुद सोचिए अगर किसी चीज़ की स्टार्टिंग की जाएगी तो आपको डायरेक्टली तो बहुत हार्ड नहीं पढ़ाया जा सकता ना, क्योंकि अगर हम बहुत हार्ड पढ़ा देंगे तो आप लोग एक बता, एक बात बताइए, जैसे आप लोग तो पिछले कई दिनों से मुझसे जुड़े हुए हैं तो आप लोग देख रहे हैं कि हम लोग पिछले काफ़ी दिनों से सेट पेपर कर रहे हैं, तो उसमें क्वेश्चन रिपीटेड थे तो वो आपको पता थे, लेकिन हमसे अभी कुछ लोग नए भी तो जुड़ रहे होंगे, तो हमें सबका ध्यान रखते हुए सारी चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेंगी कि जो लोग नए जुड़ रहे हैं उनमें से हमको कभी भी उनको ऐसे नहीं छोड़ के चलना है कि हमने नए आए, हमने इतना हार्ड पढ़ा दिया कि उनको समझ में नहीं आया, वो लोग छोड़ के भाग गए। तो आप लोग खुद सोचिए कि आप जो है जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग होंगे आपका कंपटीशन उतने लोगों में होगा, तो आपका ही फ़ायदा है कि कंपटीशन में जब आप आगे निकलेंगे तो आपको भी पता चलेगा कि अरे हम तो इतने लोगों के आगे यहाँ पे हैं, तो वहाँ भी हम इतनी मेहनत करके जा रहे हैं तो वहाँ भी हम आगे हो सकते हैं। तो देखिए कंपटीशन का यही फ़ायदा होता है। चलिए फिर लिखा है 150 में यह एक वेब ब्राउज़र नहीं है, फायरफॉक्स वेब ब्राउज़र है, सफायर, ये सफ़ायर लिखा है, सफ़ायर नहीं सफारी होता है, क्या होता है?
सफारी, सफारी वेब ब्राउज़र होता है, ओपेरा भी वेब ब्राउज़र है, कीमोनो की केमिनो होता है, केमिनो भी हमारा क्या है, वेब ब्राउज़र है, ठीक है। तो ये सफ़ायर है, सफ़ायर नहीं होता है, वो सफारी होता है, वो वेब ब्राउज़र होता है, तो यही अलग हो जाएगा, वेब ब्राउज़र ये नहीं है। फिर क्वेश्चन नंबर इक्यावन में देखते हैं क्या है। देखो क्वेश्चन नंबर इक्यावन में निम्न में कौन सा open source system operating system की बात कर रहा है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है, कौन सा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक। देखो ये मैक ओएस की बात करेंगे तो देखो मैक ओएस कभी भी ओपन नहीं हो सकता है, जेनिक्स ये भी नहीं, पीसी डॉस ये भी नहीं। देखो हमारे पास जो ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो होता है उबंटू। ये मैंने उस दिन भी बताया था कि उबंटू जो है वो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर होता है, तो इनमें से कौन सा हो जाएगा ये। देखिए लिनक्स और यूनिक्स भी हमको ओपन सोर्स में मिल जाते हैं, तो यहाँ पे तो एक भी उस तरीके का नहीं दे रखा, तो यानी कि इनमें से कोई नहीं। फिर लेजर प्रिंटर क्या होता है, देखो लेजर प्रिंटर जो होता है ये हमारा क्या करता है, मैंने आपको बताया था कि जो फोटोकॉपी वाली मशीन होती है वो लेजर प्रिंटर के माध्यम से ही काम करती है। आप ऐसा करके उसके ऊपर पेज रखते हैं, उसमें से आपने देखा होगा ऐसे करके लाइट जाती है, ऐसा करके लेफ्ट से राइट या राइट से लेफ्ट जाती है, तो उसमें एक लाइट जाती है, तो लाइट जाती है तो पूरे पेज को एक बार में रीड करती है और वो सामने वाले पेज पे क्या कर देती है, पूरा का पूरा वैसे ही छाप देती है। वो किसके माध्यम से, उसमें लेजर लाइट जाती है, वो पढ़ती है और नीचे छाप देती है। तो वो क्या होता है, ये पेज प्रिंटर होता है, पूरे पेज को एक बार में प्रिंट करता है। एक डीवीडी की भंडारण क्षमता होती है। देखो यहाँ पे डीवीडी की बात कर रहा है, तो देखो जो डीवीडी होती है वो याद रखिएगा कि हमारी फोर जीबी से ऊपर की होती है। देखिए यहाँ पे सारे के सारे फोर जीबी दे रखे हैं, ठीक। देखो ये four T B, four point seven T B दे रखा है, टी बी में तो होती नहीं है, टी बी में तो हार्ड डिस्क नहीं आ रही है, अब आने लगी हैं बहुत ज़्यादा, वरना अभी कुछ दिन पहले तक तो आपको वन टी बी की हार्ड डिस्क खरीदने में बहुत चार्जेस देने पड़ते थे। फिर one four point seven K G, देखो के जी नाम की इस तरीके की हमारे पास कुछ भी होता ही नहीं है, ठीक है। बी होता तो के बी होता तो हम मान लेते हैं हाँ चलो के बी है। Four point seven G B एवं अधिक। फिर four point seven M B, देखो फोर पॉइंट सेवन एम बी में हमारी फ्लॉपी डिस्क होती है तो हम मान लेते हैं, लेकिन यहाँ पे ये डी वी डी पूछ रहा है, तो D V D four point seven G B एवं उससे अधिक होती है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ये तीसरा वाला। इसका आंसर इधर भी नहीं दे रखा, अच्छा इसका आंसर नीचे कट गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन, कैरेक्टर प्रिंटर है जो एक समय में एक कैरेक्टर प्रिंट करता है तो वो क्या होगा। आप खुद सोचिए, एक समय में एक ही कैरेक्टर को प्रिंट कर पाएगा तो वो देखिए डॉट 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 से, जैसे बच्चे नहीं होते उनको डॉट डॉट करके लिखना पड़ता है तो आपको बहुत टाइम लिखता है ऐसे करके, फिर डॉट डॉट डॉट, फिर ऐसे ऐसे करके जो है फिर बी बनाना पड़ता है। तो आपने देखा होगा जब डॉट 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 से करोगे तो आपको टाइम भी ज़्यादा लगेगा, क्योंकि हम हर एक कैरेक्टर को प्रिंट कर रहे हैं, और जो एक बार में एक को प्रिंट करता है वो बहुत जल्दी प्रिंट कर देता है। इसीलिए आपने देखा होगा कुछ प्रिंटर जब आते हैं तो उसमें देखा होगा कि आपको आवाज़ आती है खिच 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 ऐसे करके, और पेज धीरे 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 करके बाहर आता है। वो इसी वजह से आता है क्योंकि कुछ ये ऐसे डॉट मैट्रिक्स होते हैं, कुछ हमारे लाइन प्रिंटर होते हैं, तो इस वजह से। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ये डॉट मैट्रिक्स। फिर ब्लॉग का तात्पर्य क्या है, ठीक, देखो जो ब्लॉग होते हैं, ठीक, जैसे अगर हम लोग यहाँ पे देखो बात चल रही है इंटरनेट वगैरह की, तो देखो जो ब्लॉग होते हैं वो वेब ब्लॉग होते हैं। क्या होते हैं, वेब ब्लॉग, ठीक। ये ब्लॉग की जो यहाँ पे तात्पर्य है वो हमारा वेब ब्लॉग से है। देखिए आज के टाइम में यूट्यूब पे तो बहुत सी ब्लॉगिंग होने लगी है, तो वहाँ पे यूट्यूब हमारा वीडियो शेयरिंग है तो वहाँ पे वीडियो ब्लॉगिंग होती है। इंटरनेट पे क्या होता है, वो वेब पेजेस होते हैं, तो इसलिए वहाँ पे वेब ब्लॉगिंग होती है। तो ये याद रखिएगा कि ब्लॉग क्या होता है, वेब ब्लॉगिंग होती है। फिर लिखा है कि निम्न में निम्न का उपयोग करके हार्ड कॉपी तैयार की जाती है, किसके माध्यम से। देखो टाइपराइटर हम लोग टाइप करवाते हैं टाइपराइटर से, उसमें लिखा जाता है, तो ये भी हार्ड कॉपी है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, प्रिंटर भी हमको क्या करता है, प्रिंट निकाल के देता है, वो भी हार्ड कॉपी हो गई। लेजर प्रिंटर, देखो डॉट मैट्रिक प्रिंटर हो, चाहे लेजर प्रिंटर हो, चाहे लाइन प्रिंटर हो, चाहे हमारा ड्रम प्रिंटर हो, चाहे कुछ भी हो, डेजी व्हील हो, कुछ भी हो, अगर ये इस तरीके के जो प्रिंटर आएंगे सब प्रिंटर हमको हार्ड कॉपी ही तो देते हैं, तो इनमें से सब इसके लिए सही हो जाएंगे, सभी के सभी हमको हार्ड कॉपी देते हैं, ठीक। फिर लिखा है सबसे जनप्रिय सोलह बिट ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है। अच्छा एक बात मुझे बताइए कि ये जो आज के टाइम में जैसे हम लोग यूज करते हैं, तो इनमें जैसे विंडो सेवन है, तो क्या आपको इसमें बत्तीस बिट ऐसे करके लिख के आता है और चौंसठ बिट ये इस तरीके से लिख के आता है। देखो क्या होता है कि ये बिट जो है हमारे कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जो थर्टी टू बिट को ही सपोर्ट करते हैं, कुछ होते हैं जो सिक्सटी फोर बिट को सपोर्ट करते हैं। देखो जब ये इस तरीके की चीज़ें होती हैं तो ये एक पर्टिकुलर बेसिक दर्जे को दर्शाता है कि हाँ यहाँ पे इसी बेस का सॉफ्टवेयर हम लोग इंस्टॉल कर सकते हैं और इस बेस का इसमें नहीं हो सकता। जैसे आप बत्तीस बिट में चौंसठ का डालिएगा नहीं पड़ेगा, चौंसठ में आप बत्तीस का करिएगा नहीं पड़ेगा, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो हमसे क्वेश्चन क्या कर रहा है, सबसे जनप्रिय सोलह बिट ऑपरेटिंग सिस्टम यानी कि सिक्सटीन बिट ऑपरेटिंग सिस्टम में इनमें से सिक्सटीन बिट की बात कर रहा है, कौन सा है। देखिए जो सोलह बिट का जो सबसे ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो देखो बिट जो है हमारे एक तो इनके साइज को भी दर्शाते हैं, चौंसठ बिट और बत्तीस बिट। देखिए जो विंडोज़ होती हैं, पुरानी विंडो हमारी बत्तीस विंडो बत्तीस बिट पे चलती थी, आज के टाइम में हमको दोनों मिल जाते हैं, ठीक है। और जो हमारे सोलह बिट का है, सोलह बिट का सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम है, कौन सा है, वो है एम एस डॉस, ठीक। तो एम एस डॉस जो है ये सोलह बिट पे काम करता है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, एम एस डॉस। अच्छा चलिए आगे पेज देखते हैं, बाईस नंबर।
ये देखिए इसका आंसर भी सी दे रखा है, तो याद रखिएगा एम एस डॉस जो है ऑपरेटिंग सिस्टम है और किस पे चलता है, 16 बिट पे चलता है, ठीक है। ये याद रखिएगा। देखिए जब भी कभी ऑपरेटिंग सिस्टम की बात आती है तो ये मत करिएगा कि डॉस हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, डॉस हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। और ये आपको हर कंप्यूटर में मिलता है। उसको सर्च कैसे कर सकते हैं आप लोग, जो है प्रोग्राम मेनू खोलिएगा, उसमें सर्च वाले ऑप्शन पर जाइएगा, उसमें सी एम डी लिखिएगा और इंटर कीजिएगा, आपको जो है डॉस खुल के आ जाएगा, ठीक है। ये डॉस जो होता है ये यहाँ पे हम लोग प्रोग्राम लिखते हैं, ठीक है, डायरेक्टरीज बनती हैं, प्रोग्राम लिखे जाते हैं। चलिए देखिए इसमें ये देखिए जो इस तरीके के जो क्वेश्चंस हम लोग कर रहे हैं, ये देखिए अब क्वेश्चंस इतने सरल नहीं आ रहे हैं। याद रखिएगा कि ये क्वेश्चंस इतने सरल नहीं हैं कि जो आप लोग डायरेक्टली कहते हैं अरे सर जी ये तो बहुत सरल है, ये तो हमें आता है। आता है क्यों, आपने पढ़ रखा है तो इसमें कुछ तो पता ही होगा, ऐसा तो है नहीं, क्योंकि आप अगर तैयारी कर रहे हैं किसी C C triple C exam level की तो आप खुद को इतना तो क्वेश्चन तो आपको पता ही होंगे। चलिए आगे देखते हैं। लिखा है मैलिसिस सॉफ्टवेयर के लिए सामान्यतः कौन सा नाम उपयोग किया जाता है। देखो मैलिसिस ये क्वेश्चन रिपीटेड है, चैप्टर शायद प्रैक्टिस सेट 10 या प्रैक्टिस सेट 9 में आया था, उसको हम लोगों ने मालवेयर नाम दिया था। कंप्यूटर वायरस के माध्यम से ट्रांसमिट होता है, कंप्यूटर वायरस जो है किसके माध्यम से ट्रांसमिट होता है? देखो जो कंप्यूटर वायरस है तो देखो चाहे वो फ्लॉपी डिस्क हो, चाहे हमारा हार्ड डिस्क हो, चाहे कंप्यूटर मेमोरी हो, चाहे इंटरनेट माध्यम हो, या हमारा पेन ड्राइव हो, कुछ भी हो, ये किसी के भी माध्यम से ट्रांसमिट हो सकता है, तो इसमें के लिए सभी हो जाएगा। जिस जनरेशन में मल्टी प्रोग्रामिंग शुरू हुई थी ये कब थी? देखो ये हुई थी हमारी तीसरी जनरेशन में। तीसरी जनरेशन में मॉनिटर और कीबोर्ड, ये कीबोर्ड और मॉनिटर भी आए थे, और तृतीय जनरेशन में मल्टी प्रोग्रामिंग भी आ गया था। तो याद रखिएगा जब आपने अभी तक जिसने भी मल्टी ये प्रो हमारे ये वाला वीडियो नहीं देखा जनरेशन वाला, जाके आप देखिए, वहाँ पे आपको ये सारे क्वेश्चंस, पहले तो आपको पूरा इसका एक्सप्लेनेशन दिया गया है कि फर्स्ट जनरेशन में क्या है, सेकंड में क्या है, थर्ड में क्या है, फोर्थ में क्या है, फिफ्थ में क्या आया, किस किस कंप्यूटर को बनाया गया, कौन कौन सी लैंग्वेजेस स्टार्ट हुई, क्या क्या। फिर आपको उसके क्वेश्चंस भी 25-26 कराए गए, वहाँ पे भी ये क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। चलिए आगे देखिए, गीगा टेप्स निम्न से निम्न में से किससे संबंधित है? चलिए देखते हैं कि निम्न में से किससे संबंधित हैं गीगा टेप्स। ठीक, देखो फिर ये माइक्रो कंप्यूटर नहीं, मिनी नहीं, मेन फ्रेम नहीं, सुपर कंप्यूटर। हाँ सुपर कंप्यूटर से गीगा टेप हैं, ये इसी से रिलेटेड हो जाएंगे। गीगा टेप हमारे जो है बहुत इस हाई हाई कैपेसिटी के जो वो होते हैं, क्या बोलते हैं कि स्टोरेज क्षमता होती है, और सुपर कंप्यूटर के लिए बहुत हाई कैपेसिटी चाहिए ही होती है। फिर क्वेश्चन नंबर 161, एक स्प्रेडशीट में डेटा कैसे ऑर्गेनाइज किया जाता है? देखो इसमें जब बात की जाती है कि स्प्रेडशीट की, तो जब स्प्रेडशीट एक्सेल में आपको देखने को मिलती है इस तरीके से, होती है, जो कि हमारे सेल्स में डिवाइडेड होते हैं। तो अब आप सोचिएगा तो ये क्या होती हैं, ये पंक्तियाँ होती, ये स्तंभ होते हैं, ये खड़े खड़े वाले स्तंभ, और ये हमारी इस तरीके की ये जो होती हैं ये पंक्तियाँ होती हैं। क्या होती हैं? ये पंक्तियाँ। तो जो स्प्रेडशीट होती है ये किस में होती है? स्तंभ और पंक्तियों में। चलिए, लाइंस और स्पेस, लेयर और प्लेन, ऊंचाई और चौड़ाई, पंक्ति और स्तंभ। देखिए इसके लिए सही ऑप्शन चौथा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ बासठ, एक ऑफलाइन डिवाइस इनमें से कौन सी है? यानी कि एक ऑफलाइन डिवाइस क्या करती है? डिवाइस को सी से सी से कनेक्ट नहीं करती है, यूपी। ये क्या है? डिवाइस जो सी से कनेक्ट करती है, UP. Direct access device, storage device, input output device. एक ऑफलाइन डिवाइस है, अच्छा इनमें से ऑफलाइन डिवाइस, डिवाइस जो सी से कनेक्ट नहीं करती वही ऑफलाइन हो जाएगी, सीधी सी बात है। अच्छा, उसको समझने में टाइम लगा कि ये क्वेश्चन कह क्या रहा है। जो डिवाइस कनेक्ट नहीं है वही तो ऑफलाइन होगी, तो सिंपल सी बात है, इसके लिए ये हो जाएगी। देखिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा ना। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरसठ, इंटरनेट पर उपयोग किया जाने वाला प्रोटोकॉल है। ये मैंने आपको बताया था कि प्रोटोकॉल के लिए आप ध्यान रखिएगा कि हमेशा पीछे पी आएगा, उसमें से सौ में निन्यानवे बार आपको पी मिलेगा पीछे प्रोटोकॉल के लिए। तो अब आप यहाँ से ही ऐसे कर सकते हैं कि देखिए ये आई ई ई, क्या इसमें पी है? नहीं, तो प्रोटोकॉल नहीं है, ख़त्म कीजिए। अभी तो एक प्रोटोकॉल ये है, इसको रखिए। फिर यहाँ पे क्या है, सी ए बी सी, क्या प्रोटोकॉल है? नहीं है। इसमें पी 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 है प्रोटोकॉल, ठीक है, मानते हैं, लेकिन इस तरीके का क्या आपने कोई भी फुल फॉर्म या कोई प्रोटोकॉल पढ़ा? नहीं। अब आते हैं टी सी पी, ये होता है ट्रांसमिशन शायद करके कुछ होता है, मुझे एग्जैक्टली नहीं याद आ रहा। चलिए आप लोग मुझे इसे कमेंट में करके बताइएगा कि टी सी पी की फुल फॉर्म क्या होती है, मैंने आपको बताई थी। और इसके साथ में और क्या होता है, ये होता है I P, ये होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो ये दो चीज़ें चलती हैं हमारी इंटरनेट के लिए, याद रखिएगा। सेकंड ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सही है। देखिए क्या होता है ना कि आप कुछ भी हो, जैसे आप एक टीचर हैं तो आपको देखिए सारी चीज़ें कभी भी नहीं पता हो सकती। आप कभी मान लीजिए कुछ चीज़ भूल जाएंगे, कुछ आपको याद नहीं रहेगी इस तरीके से, तो आप ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि आपको जो भी टीचर ये कहता है ना कि नहीं मुझे सारी चीज़ें कंठस्थ हैं, मुझे सारी चीज़ें याद हैं, ऐसा नहीं होता है। हम सभी टीचर्स को क्या होता है ना कि कई बार हम लोगों का कोई एक टॉपिक बहुत स्ट्रांग होता है, कोई एक सब्जेक्ट बहुत स्ट्रांग होता है, तो इससे बाकी चीज़ें हम लोग पढ़ के पढ़ा देते हैं, पढ़ लेते हैं, या हम लोग उसके बारे में जान लेते हैं, तो उस तरीके से चीज़ें हम लोगों को पता रहती हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग सब कुछ जो है ऐसे ही आपको बता देते हैं, ऐसा नहीं है। उसके फैक्ट और वो सारी चीज़ें चेक करके ही बताते हैं। और कई बार बोलने में प्रॉब्लम्स हो जाती है, बोलने में गड़बड़ हो जाता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो टीचर गलत है, ठीक है। ये याद रखिएगा कि कई बार बोलने की वजह से भी गलतियाँ हो जाती हैं। चलिए, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में एक पेज पर संपूर्ण आइटम के चयन के, देखिए संपूर्ण आइटम हमने क्या बताया था, कहीं भी आपको मिल जाए, जब पूरा आइटम सेलेक्ट करना हो तो कंट्रोल प्लस ए, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए बात खत्म, फिर आगे चलते हैं।
एक स्कैनर स्कैन करता है, क्या करता है? पिक्चर करता है, टेक्स्ट करता है, पिक्चर और टेक्स्ट दोनों करता है, बिल्कुल दोनों करेगा वो तो। इसको सर्वप्रथम I B M P C virus के रूप में जाना गया था। ये कौन था? ये ब्रेन वायरस था, ये I M P C के, आई बी एम पी सी के रूप में जाना गया था। चलिए, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर से प्रिंट करने हैं तो मुद्रित का उपयोग होता है, क्या उपयोग होती है, उपयोग होता है ये देखते हैं। इंक, पाउडर, गर्मी या रिबन। देखो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर हमेशा किसका, रिबन का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे रिबन होता है, उस पर डॉट डॉट बने होते हैं और पीछे से ऐसे करके एक उसके ऊपर ऐसे करके प्रेशर पड़ता है और वो क्या करता है, सिर्फ उतने ही जहाँ पे रिबन पे जो छेद बने होते हैं उन्हीं से क्या करता है, स्याही निकल के बाहर इधर छप जाती है, तो वही हो जाता है हमारा। ठीक, तो याद रखिएगा रिबन का इस्तेमाल होता है। फिर डॉस का मतलब क्या है? डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, इसका मतलब होता है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। देखिए ये तीसरा वाला सही हो जाएगा। फिर लिखा है एक सौ उनहत्तर नंबर में डेटा एवं जानकारी, यानी कि डेटा एवं जानकारी यानी कि इंफॉर्मेशन निम्न में से अस्थायी रूप से संग्रहित होता है। देखो याद रखिएगा, जब अस्थायी की बात आएगी तो हमेशा रैम के लिए जाएंगे, स्थायी की बात होगी तो रोम के लिए जाएंगे। देखिए इसका सी सही है। बाय डिफ़ॉल्ट वर्ड डॉक्यूमेंट में कौन सा एक्सटेंशन होता है? बाय डिफ़ॉल्ट की बात कर रहा है, वर्ड डॉक्यूमेंट की बात कर रहा है तो डॉट डी ओ सी होता है। ठीक, चलिए इनमें कौन सा उपकरण एनालॉग पूछ रहा है, इनमें से कौन सा उपकरण एनालॉग से डिजिटल और डिजिटल से एनालॉग में परिवर्तन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है या करने के लिए कैपेबल होता है। ठीक है, देखो ये जब नॉर्मली मैंने याद किया था कि डिजिटल से एनालॉग और एनालॉग से डिजिटल कैसे याद किया था, मैंने इसको तेंदुलकर याद किया था। कैसे याद किया था? तेंदुलकर। क्यों? देखो तेंदुलकर क्या है कि सबसे ज़्यादा जो लंबा क्रिकेट जो अपनी इंडिया में खेला है वो तेंदुलकर ने ही खेला है। तो होता क्या है कि तेंदुलकर ने डिजिटल ज़माना भी देखा, देखो 2011 का वर्ल्ड कप देखा, तब तक तो बहुत कुछ डिजिटल हो चुका था। जब वो खेलने आए थे तब इतना डिजिटल नहीं था। क्या तब रिव्यू लेना था? नहीं था। जब सचिन जब उस समय पहले खेलने आए थे तब कोई रिव्यू नहीं था, हेलमेट तक नहीं होता था। फिर बाद में हेलमेट, गार्ड और ये सारी चीज़ें आने लगी। तो क्या हुआ कि सचिन ने वो सारी चीज़ें देखी, और सचिन कौन है? तेंदुलकर। और इसमें क्या है, ट्रांसड्यूसर होते हैं। ठीक है, तो तेंदुलकर से मैंने ट्रांसड्यूसर याद किया था कि जो एनालॉग से डिजिटल और डिजिटल से एनालॉग में परिवर्तन करने के लिए ट्रांसड्यूसर का इस्तेमाल किया जाता है। फिर एक सौ बहत्तर अल्टा विस्टा। अल्टा विस्टा एक तरीके की हमारा क्या होता है, ये सर्च इंजन है। ठीक है, जैसे गूगल होता है ऐसे एक अल्टा विस्टा होता है, याद रखिए। देखिए अल्टा से एंटीवायरस मत याद कर लीजिएगा, अल्टा, अल्टा विस्टा गूगल के तरीके से सर्च इंजन है। सामान्यतः सीडी की अधिकतम स्टोरेज क्षमता क्या होती है? देखिए सीडी की जो स्टोरेज क्षमता जो अधिकतम होती है, देखिए ये 700 एमबी होती है। मैंने आपको क्या बताया था कि 300-400 एमबी तक तो होती है। उसमें हम लोगों की सीडी में दो पार्ट मिलते थे, आपको याद होगा, दो इस तरीके से मिलते थे, और ये जब दो मिलते थे तो यही हमें पूरे पैकेट में मिल जाते थे, और जब ये पैकेट में मिलते थे तभी वहाँ से क्या होता था, उसी में हमारी एक पैकेट में पूरी एक मूवी आती थी। फिर आ गई डीवीडी, फिर डीवीडी भी इस तरीके से आने लगी। डीवीडी में क्या होता था कि डीवीडी में पूरी एक बार में हमारी चार मूवी आ जाती थी, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में कौन सर्च इंजन है? सर्च इंजन की बात कर, अब देखिए जैसे ये क्वेश्चन आया तो आपके लिए बहुत ईजी लग रहा होगा। क्यों ईजी लग रहा होगा? क्योंकि आज तक अभी तक इस तरीके के क्वेश्चन आपने इतने बार पढ़ चुके हैं, इतने बार जब भी स्टार्टिंग करते हैं कंप्यूटर की तो इन्हीं क्वेश्चन इन्हीं तरीके के कंप्यूटर से करते हैं, क्वेश्चन से करते हैं, तो ये आपको सरल लग रहा होगा। देखो सर्च इंजन है, सर्च इंजन की बात कर रहा है, इंटरनेट एक्सप्लोरर, फ्लैग, गूगल और फायरफॉक्स। देखिए ये इंटरनेट एक्सप्लोरर है, इंटरनेट एक्सप्लोरर जो है हमारा ये ब्राउजर है, फ्लैग भी एक तरीके का सॉफ्टवेयर होता है, ये फायरफॉक्स जो ब्राउजर है, गूगल हमारा सर्च इंजन है। चलिए ठीक, फिर लिखा है ओसीआर यानी कि ऑप्टिकल ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन होता है इसका मतलब। तो देखिए इसमें कहाँ पे है ये ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, देखिए इसमें ऑप्शनल है तो ये तो ख़त्म कर दीजिए, तो यानी कि सेकंड तो हो नहीं सकता बच्चा एक, तो यही सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 176, एक कंप्यूटर के साथ ऑडियो या साउंड का सिंथेसाइज रिकॉर्डिंग और प्लेबैक की डील करता है, ये क्या करता है? देखिए ये जो बात कर रहा है यहाँ पे, एक कंप्यूटर के साथ ऑडियो साउंड का सिंथेसाइज रिकॉर्डिंग और प्लेबैक की डील करता है, ये करता है कंप्यूटर का ऑडियो करता है। कौन करता है? कंप्यूटर का ऑडियो ही ये सारे काम करता है। देखिए इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 177, एक वेबसाइट है जिसमें हम फ्री में वीडियो शेयर और ऑनलाइन वीडियो देख सकते हैं, कौन से देख सकते हैं? यूट्यूब। और जब यहाँ पे आप ब्लॉग लिखते हैं, मतलब ब्लॉग करते हैं तो इसको वीडियो ब्लॉगिंग कहा जाता है, ठीक है। और जब पे, वेब वेब पेज पे लिखते हैं तो वहाँ पे वेब ब्लॉगिंग हो जाती है। निम्नलिखित में कौन सा न्यूनतम स्टोरेज है? चलिए न्यूनतम स्टोरेज भी एक बार चेक करते हैं कौन सा है। न्यूनतम स्टोरेज क्षमता रखता है, तो न्यूनतम स्टोरेज क्षमता की बात जब आएगी तो देखो ये क्वेश्चन अभी पीछे आया था, डीवीडी, सीडी और हार्ड डिस्क। देखो सबसे ज़्यादा इसमें, तो इसमें सबसे ज़्यादा इसमें सबसे लिख दिया, फिर डीवीडी में उससे कम, ऐसा करते हैं फर्स्ट पे इस पे, सेकंड पे इस पे, सीडी में थर्ड और फ्लॉपी डिस्क में फोर्थ। तो सबसे कम किस में आई? फोर्थ नंबर, यानी कि ये सी वाला। फिर माइक्रो एक्सेल वर्कशीट कमांड क्या है? देखो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की वर्कशीट कमांड पूछ रहा है, क्या होता है? देखो सारी वर्कशीट को व्यवस्थित करना, ये जो क्या काम होता है इसका, सारी वर्कशीट को एक साथ व्यवस्थित करना माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की जो कमांड होती है यही होती है। फिर M S Excel, M S Excel में जो डब्ल्यू होता है वो क्या होता है? देखो जो एम एस एक्सेल में डब्ल्यू होता है वो जो होता है वो वर्कशीट टाइटल का कमांड होता है। क्या होता है? वर्कशीट टाइटल का कमांड होता है। एक्सेल की पूरी वर्कशीट एक साथ सेलेक्ट करने के लिए देखो फिर एक साथ आ गया, जब हमें एक साथ सब कुछ सेलेक्ट करना है तो सीधी सी बात याद रखिए कि कंट्रोल प्लस ए।
एक्सेल में माइक्रोज की शॉर्टकट की क्या है? देखो एक माइक्रोज की जब बात कर रहा है तो आल्ट प्लस एफ फोर होता है। क्या होता है? आल्ट प्लस एफ फोर नहीं, सॉरी एफ एट होता है। क्या होता है? Alt plus F four F eight eight होता है। ये हमारा माइक्रोज में जो है इसकी एक्सेल की जो है शॉर्टकट की है, तो एफ एट। फिर लिखा है एम एस एक्सेल में डेटा फॉर्मेट लगाने की शॉर्टकट कुंजी क्या है? देखो डेटा फॉर्मेट लगाने की जो है शॉर्टकट कुंजी की बात कर रहा है, ठीक। दे-, देखो डेटा फॉर्मेट का मतलब यहाँ पे ये नहीं है कि डेटा फॉर्मेट लगाने की, तो डेटा फॉर्मेट का मतलब ये नहीं कि वो पूरा पूरा डेटा एक बार में ख़त्म, नहीं। यहाँ पे डेटा फॉर्मेट का मतलब है कि किस फॉर्मेट यानी कि किस सीक्वेंस में लगाना चाहते हो, ये पूरा फॉर्मेट की यहाँ पे ये बात हो रही है कि डेटा को हम किस तरीके से लगाना चाहते हैं, कैसा क्या डेटा है, कौन सा डेटा कहाँ पे होना चाहिए, ये बात कर रहा है। तो control plus shift plus hashtag होता है इसका सही आंसर। तो ये देखिए इसका सही answer control plus shift plus hashtag हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर एक सौ चौरासी, एक्सेल में मल्टीपल कैलकुलेशन को एक ही फार्मूले का प्रयोग करते हैं। एक्सेल में मल्टीपल कैलकुलेशन को एक ही फार्मूले का प्रयोग करते हैं, तो ये कौन सा फार्मूला होता है? ये एरे होता है। कौन सा होता है? एरे फार्मूला होता है। एरे याद रखिएगा, एरे फार्मूला। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ पचासी, देखिए क्वेश्चन नंबर एक सौ पचासी में क्या है, एक्सेल में निम्न में कौन सा डेटा मान्य नहीं होता है? तो देखो नंबर उसमें हम डालते ही डालते हैं। एक्सेल में हम लोग मार्कशीट बना सकते हैं, अपना जो है अकाउंट का काम देख सकते हैं, तो नंबर तो होगा होगा, कैरेक्टर भी लेता है। अब इसमें केबल का क्या काम है, इसमें डेट और टाइमलाइन तो हम लोग डालते हैं। जैसे मान लीजिए हमें कोई एक्सेल इस तरीके से बनाना है, तो हमने क्या किया, ये बना लिया। अब इधर नाम लिखते हैं, उसका डेटा लिखते हैं, किस दिन लिया था, कि सोमवार मंगल बुधवार, मान लो ये ले लिया है, डेट डाल दी, और कितने बजे लिया था ये भी हम लोग पूरा उसमें लिख लेते हैं। तो केबल नाम का ऐसा कुछ भी उसमें फिट नहीं बैठता है। ठीक ठीक। क्वेश्चन नंबर एक सौ छियासी, स्प्लिट विंडो, अच्छा स्प्लिट नहीं है, स्प्लिट है। क्या है? स्प्लिट विंडो ऑप्शन। स्प्लिट मतलब होता है तोड़ना या दो भागों में अलग-अलग करना। Split window M S Excel के किस मेनू का भाग होता है? तो देखो ये जो होती है विंडो स्प्लिट की जा सकती है। विंडो स्प्लिट आप लोग जानते रहे होंगे, कुछ लोग जानते होंगे, कुछ लोग नहीं जानते होंगे। देखिए विंडो स्प्लिट का मतलब होता है कि जैसे हमारा मोबाइल का स्क्रीन है, अगर अब इसमें आपके विंडो स्प्लिट सपोर्ट करता है तो आप लोग क्या करिए कि विंडो स्प्लिट ऑन कीजिए। तो आप लोग क्या करेंगे, एक ही सॉफ्टवेयर दो मतलब दो सॉफ्टवेयर एक ही विंडो पे चला सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपका व्हाट्सअप जो है ये विंडो स्प्लिट फॉर्मेट सेलेक्ट कर, मतलब उसमें जो है कंफर्टेबल है, तो आप लोग विंडो स्प्लिट कर लीजिए। ऊपर के हिस्से में जो है आप लोग उसको विंडो व्हाट्सअप को खोल लीजिए और नीचे आप अपनी मूवी देखिए, या आप उस पर यूट्यूब खोल लीजिए, या कुछ भी जो भी आप कर सकते हैं वो कर लीजिए। तो विंडो स्प्लिट का मतलब होता है टुकड़ों में तोड़ देना, एक टुकड़े में कुछ और करना, एक दूसरे टुकड़े में कुछ और करना। ना तो आपके सारे सॉफ्टवेयर विंडो स्प्लिट का जो है फॉलो करते हैं और ना ही हर जगह हर फ़ोन में विंडो स्प्लिट का फंक्शन होता है। लेकिन अब जो नए फ़ोन आ रहे हैं धीरे धीरे सभी में ये विंडो स्प्लिट का फंक्शन दिया जा रहा है। तो इसमें क्या हो जाएगा, विंडो के स्प्लिट में ये विंडो स्प्लिट वाला फंक्शन हमको देखने को मिल जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सी एक सौ सत्तासी, एक्सेल में बनी फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है? एक्सेल में बनी फाइल हो जाएगी एक्स एल एस आगे डॉट। देखिए ये किस ऑप्शन में है? पहले ही ऑप्शन में है। चलिए 188, सबसे पुराना सीट स्प्रेडशीट पैकेज निम्नलिखित में से कौन है? देखो जो सबसे पुराने की बात चलेगी तो वीजी नाम था, वी आई एस आई. ये बीजी जो था, ये बीजी वो वाला बी यू एस वाई वाला नहीं है, ये वीजी काल था, ये हमारा सबसे पुराना था। देखिए देखिए इसका यहाँ पे देखिए कोई भी ऐसा नहीं है कि मैं आपको इसको कोई एक फॉर्मेट बता दूंगी, नहीं इसका ऐसा था इसलिए ऐसा था, ऐसा वैसा कुछ नहीं। इसका एक नाम था कि जो, तो वो हमको याद करना है। उसके नाम के लिए मैं आपको क्या ही बताऊं कि आप ऐसे याद कर लीजिए। देखिए इसकी सबकी अपने अपने दिमाग में आप एक शॉर्ट ट्रिक बनाइए, देखिए शॉर्ट ट्रिक से जल्दी याद हो जाता है। देखिए मेरी कोई शॉर्ट ट्रिक इसके लिए नहीं थी, बस मुझे इतना याद था कि काल बिजी तो जो है उसकी ये सबसे पुराना मेथड है कि अगर आपसे किसी से बात नहीं करनी तो आप या तो कॉल बिजी कर दीजिए, आप अपना नेटवर्क बंद कर लीजिए। तो हमने भाई जो है याद किया था तो वो हमें बिजी नाम से याद था और विजी का स्पेलिंग याद थी हमें वी यू एस वाई। और जब आगे कॉल आता है तो यहाँ पे जब आप कंप्यूटर में देखेंगे उसमें बिजी कॉल नाम का कुछ भी नहीं आएगा, आपको विजी कॉल आएगा, वी वी आई एस आई, तो ये विजी कॉल हो जाएगा इसका। फिर लोटस में बनी फाइल एक्सटेंशन का नाम क्या होता है? देखो लोटस जैसे हमारा डॉस होता है, एक्सेल होता है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट है, ये इस तरीके से ही ऐसे ही एक लोटस सॉफ्टवेयर भी होता है। उसमें जो उसकी जो फाइल एक्सटेंशन होता है डॉट वन टू थ्री होता है। क्या होता है? Dot one two three. देखिए डॉस, ये तो हमारी डॉक्यूमेंट, इसकी डॉस की फाइल, डॉस की तो फाइल एक्सटेंशन कुछ नहीं ऐसा होता है। एक्सएलएस ये उसकी हो जाएगी, ठीक। तो ये देखिए डॉट वन टू थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर 119, 190, एक एक्सेल की वर्कशीट में कितने कॉलम स्तंभ होते हैं? चलिए देखते हैं। वैसे तो इसकी एक नंबर होती है, वो नंबर एग्जैक्टली तो क्या होता है देखिए याद करने के ऊपर है कि कैसे क्या याद है। मुझे तो खैर इस समय तो नहीं याद आ रहा, मैं आपको देख के ही बताऊंगा कि देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, 256। वैसे इसके आप जो स्प्रेडशीट की संख्या अलग होती है, आपके इसमें रो कॉलम्स की संख्या अलग होती है, सब कुछ अलग अलग होता है, इतने नंबर्स हैं। देखिए कई बार दिमाग से मिस भी कर जाता है, तो ऐसी कोई वो नहीं है, बस आपको वहाँ पे याद आ जानी चाहिए, मेन चीज़ ये हो जाती है। तो देखिए इसीलिए ये क्वेश्चंस देखिए अब वर्कशीट वगैरह एक्सेल के क्वेश्चन आ रहे हैं। अब आप ये देख रहे होंगे लिब्रे ऑफिस एक्सेल, ये तो हमारे चैप्टर, ये सब हमारा यूपी ट्रिपल एस सी से ही, यूपी ट्रिपल एस सी नहीं मतलब ट्रिपल सी से जुड़ा हुआ है। तो जब आप सोचिए जब ट्रिपल सी से जुड़े हुए क्वेश्चंस अगर हम लोग कर रहे हैं तो देखिए उसमें कुछ क्वेश्चन सरल, कुछ क्वेश्चंस कठिन तो आपको देखने को मिल ही जाएंगे ना। तो इसलिए आप लोग ये कंप्लेंट मत करिए कि सर आप बहुत सरल करा रहे हैं। तो देखिए अभी मैं जो सरल करा रहा हूँ, अगर आपको अभी यही पेपर 50 नंबर का दे दिया जाए और उसमें मिक्स क्वेश्चन कुछ सरल हों, आपको जो स्टार्टिंग में सरल दिखाई दें, सरल कब होते हैं जब हमको पता होते हैं, फिर मॉडरेट कब होते हैं जिनमें कन्फ्यूजन होती है, और हार्ड कब होते हैं जब हमें पता ही नहीं हो। तो ये आप लोग बिल्कुल भी मत कहिए कि सर आप कम जो है आप ईजी करा रहे हैं, ईजी करा रहे हैं। देखिए ईजी, मॉडरेट और हार्ड सब कुछ आएगा आपके सामने।
आप थोड़ा सा धैर्य रखिए। और जब पेपर आता है तो वहाँ पे फिर यही होता है कि अरे सर काश हमने ये वाले कर लिए होते, आपने जो बताया था आपके वीडियो में थे, मैंने नहीं कर पाए। तो ये बिल्कुल भी मत रखिए, आप करते रहिए, आपको सारी चीज़ें मिलेंगी, आप इससे बिल्कुल निश्चिंत रहिए। फिर लिखा है एक वर्कशीट एक्सेल वर्कशीट में कितनी रोज होती हैं, ये तो अभी पीछे ही वाला है। अच्छा वो रोज़ नहीं था, ये रोज़ के लिए है, वो किसके लिए था? वर्कशीट में कितने कॉलम, अच्छा स्तंभ की बात पूछी थी, और इसमें रोज़ यानी कि पंक्ति की बात पूछी है। देखो रोज़ और पंक्ति के लिए हमने तुम्हें बताया था ये स्तंभ होते हैं और ये हमारी पंक्तियाँ होती हैं, ठीक। तो उसने पंक्तियों की ये लेटी हुई लाइनों की संख्या पूछी है कि ये कितनी होती है। देखिए पैंसठ तीन सौ छत्तीस, पैंसठ पाँच सौ छत्तीस ये इसकी संख्या होती है। फिर सेल्स में कमेंट जोड़ सकते हैं। जब कमेंट जोड़ना होता है तो हमेशा याद रखिए कि जब बाद में कभी कुछ जोड़ते हैं तो उसको इंसर्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? इंसर्ट कहते हैं। तो देखो इसमें किस में आपको इंसर्ट मिल रहा है, तो देखिए ये सेकंड ऑप्शन में इंसर्ट मिल रहा है, तो इसका मतलब इंसर्ट हो जाएगा। चलिए एक्सेल फाइल, एक्सेल में वर्कशीट की कुल कितनी संख्या होती है? देखो वर्कशीट की जो संख्या होती है वो पंद्रह होती है। मॉनिटर में कितने अक्षर व लाइन उपस्थित होते हैं? मॉनिटर में जो अक्षर और लाइन की जो उपस्थिति जो होती है वो संख्या वो अस्सी जो होते हैं अक्षर होते हैं, चौबीस हमारे पास लाइन होती हैं। चलिए लास्ट पेज पे चलते हैं और लास्ट पेज पे ही आज हमारे हंड्रेड क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे। चलिए एक्सेल की वर्कशीट और चार्ट को एच टी एम एल डॉक्यूमेंट का प्रयोग करके प्रयोग किसके किससे किया जाता है? फिर से पढ़ते हैं। एक्सेल वर्कशीट में जो एक्सेल की वर्कशीट और चार्ट में एच टी एम एल डॉक्यूमेंट का प्रयोग किससे किया जाता है? ठीक, इंटरनेट से किया जाता है, इंटरनेट असिस्टेंट विजार्ड से, एच टी एम एल में या लिंक विजार्ड में। तो देखो जब हमारे पास यहाँ पे बात कह रहा है एच टी एम एल की, तो देखिए इसमें सबसे ज़्यादा सही एच टी एम एल किस में दे रखा है? ये दे रखा है एच टी एम एल विजार्ड में, तो हमारा यही सही आंसर हो जाएगा। ठीक, एक सौ छियानवे नंबर, एक्सेल में फार्मूला बार में कोई भी फार्मूला लिखने से पहले किस चिन्ह का उपयोग किया जाता है? एक्सेल में जब भी हम लोग कोई फार्मूला लिखते हैं तो याद रखिएगा हमेशा कोई भी फार्मूला हमेशा इक्वल टू से स्टार्ट किया जाता है, जैसे इक्वल टू सम, फिर उसके बाद में किस रो किस कॉलम से या किस भी जो है सेल से हमारा जो है किस सेल से किस सेल तक उसको यहाँ पे फिल किया जाता है और हमारा उसका सम हो जाता है। तो किससे यूज किया जाता है ये? इक्वल टू से। फिर एक्सेल में कई सारी वर्कशीट को कहा जाता है। जो देखो जब कई सारी वर्कशीट होती हैं तो वो हमारी सिर्फ और सिर्फ वर्कशीट हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं? वर्कशीट। यानी कि जैसे कोई बुक हो उसमें कहा जाए बहुत सारे पेजेस को क्या कहा जाएगा, तो पेज ही तो कहा जाएगा। और जब उनको सबको संगठित कर दिया जाएगा तो वो देखो वर्कबुक उसमें इसमें एक्सेल में सभी सीटों को मिला दिया जाता है तो वो वर्कबुक बन जाती है, और किताबों में सारे पेजेस को मिला दिया जाता है तो वो बुक बुक बन जाती है। तो ये याद रखिएगा, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? वर्कशीट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठानवे, एम एस एक्सेल की वर्कशीट में कॉलम और रो के मध्य में खाने को क्या कहा जाता है? देखो जो कॉलम और मध्य, देखो जैसे ये कॉलम और रोज, देखो ये पंग, ये स्तंभ और उसने कहा पंक्तियों के बीच में जो स्थान होता है के मध्य एक खाने को, तो ये खाना हमारा क्या कहलाता है? अब आप समझ गए होंगे इस खाने को क्या कहते हैं, सेल कहते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पे एक्सेल वर्कशीट का कुल साइज क्या होता है? देखो जो एक्सेल वर्कशीट होती है उसका जो साइज होता है वो लो लेवल का होता है। क्या होता है? लो लेवल का। तो देखिए यहाँ पे लो लेवल सही हो जाएगा। फिर 200 क्वेश्चन क्या है, एम एस एक्सेल फाइल में एफ एफ इलेवन कुंजी से क्या होता है? देखो एम एस एक्सेल में जो होता है एफ इलेवन की जो फाइल होती है, एफ इलेवन की जो कुंजी होती है, जैसे ये एफ इलेवन, ये हमारी सारी फंक्शन कुंजी होती हैं, ये कहाँ से होती हैं? एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक होती हैं। ये टोटल बारह कुंजियाँ होती हैं, ये हमारी फंक्शन कुंजी बोली जाती हैं। और जिसमें अगर एक्सेल में हम लोग एफ इलेवन दबाएंगे तो ये क्या हो जाता है, ये चार्ट खुल जाता है। क्या खुल जाता है? जिससे एक चार्ट मेनू बोलते हैं, वो ओपन हो जाता है। तो एक्सेल में जब हम एफ इलेवन दबाते हैं तो हमारा क्या हो जाता है, ये चार्ट मेनू ओपन हो जाता है। ठीक है, याद रखिएगा, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बी। ठीक, देखिए आज हम लोगों की जो है एक हज़ार क्वेश्चन सीरीज का ये सेकंड पार्ट है और इसमें अब हम लोगों ने एक सौ क्वेश्चन और पूरे कर लिए, तो लगभग अब दो सौ क्वेश्चन हो गए, जिसमें आपने ये देखा होगा कि यहाँ पे आपको एक्सेल के भी क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं, वर्कशीट के भी मिल रहे हैं, वर्ड पैड के भी मिल रहे हैं, हम लोगों को हर तरीके के क्वेश्चन देखने को मिले हैं। फर्स्ट डे थोड़ा सा ईजी था, आज थोड़ा सा ईजी टू मॉडरेट कह सकते हैं कि थोड़ा सा हम लोग ऊपर बढ़े हैं। तो ऊपर बढ़ने में क्या हुआ है कि थोड़ा सा क्वेश्चन मॉडरेट आए हैं। क्यों मॉडरेट हो गए? क्योंकि हम लोगों ने एक्सेल किया और एक्सेल इतना ज़्यादा गहरी चीज़ है कि उसमें आपको जितना पता है उससे और भी ज़्यादा कई चीज़ें हैं। तो इसलिए अब जब नई चीज़ हम लोगों के सामने एक्सेल आई है तो एक्सेल में क्या हुआ, थोड़े से क्वेश्चन का लेवल बढ़ गया। तो ऐसे ही जब आने वाले समय में जैसे जैसे हम लोगों के चैप्टर्स बढ़ते जाएंगे इसका लेवल भी बढ़ता जाएगा। हो सकता है कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं बहुत सरल हों, जैसे अभी हम लोग अगर जैसे जनरेशन था इसमें वो पढ़ चुके हैं, अभी मान लो कोई ओ एस के ऊपर क्वेश्चन आ जाए तो आप लोग इतना ओ एस के ऊपर पढ़ चुके हैं तो आपसे क्वेश्चन उसमें गलत नहीं होंगे, सही हो जाएंगे। मान लीजिए इंटरनेट से आ जाए, तो इस तरीके से जब हम लोगों के विंडोज़, इंटरनेट और इनसे क्वेश्चंस आएंगे तो आप लोग बहुत ईजिली कर लोगे, वो आपको ईजी लगेगा। तो इसलिए क्या है कि रोज़ के रोज़ आपको जो वीडियो मिल रहे हैं आप लोग उसे देखिए और कोशिश ये कीजिए कि अपने जानने वाले जो भी उसकी UPPCL की तैयारी कर रहा हो आप उनको भी वीडियो के बारे में सजेस्ट कीजिए, क्योंकि यहाँ पे जो एक हज़ार क्वेश्चंस की जो सीरीज़ चलाई जा रही है ये आपके आने वाले एग्जाम UPPCL TG2 हो चाहे आपका एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट हो, दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोनों का सिलेबस लगभग सेम है और आपके लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग ऐसे ही लगे रहिए, बने रहिए, आपको बहुत ही जल्दी आपको तीस क्वेश्चन, आपको उसमें पचास में तीस नंबर आपको हंड्रेड परसेंट मिलेंगे।
तो चलिए आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर आपको मेरा आज पढ़ाया हुआ, मेरी ये सीरीज़ अच्छी लग रही है तो आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को दोस्तों तक तो ज़रूर पहुंचाइए, वीडियो को शेयर करके दोस्तों तक पहुंचाइए और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी ज़रूर दबा लें। इससे क्या होगा कि वीडियो जब भी आएगा चैनल पे तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगी। उसके अलावा कम्युनिटी पे मैं बहुत से पोस्ट डालता रहता हूँ, आप लोग उसमें पार्टिसिपेट ज़रूर किया करें। वो आपके क्वेश्चन जो हैं वो आपके दिमाग में छप जाएंगे, आपको उसको बूस्ट कर देंगे, ठीक है। तो इसलिए उसके साथ ज़रूर बने रहिए, अपना वोट उसमें ज़रूर कीजिए, पोल ज़रूर किया करें, ठीक है। चलिए आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।